यूट्यूब पर फ्री पढ़ाऊंगा। चलिए देख लेते हैं कितने लोग जुड़ गए हैं। Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, क्या बात है, गुड इवनिंग। तो दोस्तों अगले 75 डेज तक आप मेरे साथ रहेंगे। ये कोर्स किन के लिए है दोस्तों? आप में से, से कई लोग हैं जो हो सकता है कि जिनको English बिल्कुल नहीं आती है, तो ये कोर्स उनके लिए Zero से पढ़ाऊंगा। यानी कि this course will begin from very much zero. कुछ नहीं आता English में तो भी ये कोर्स आपके काम का है, क्योंकि फ्री है, यूट्यूब पर लाइव चलेगा। नंबर टू, अगर आप ऐसे लोग हैं जिनको English समझ में तो आती है, you understand English but you are not able to speak, समझ में आ जाती है सर, पर जब बात आती रिप्लाई करने की तो समझ में नहीं आता है कि कैसे रिप्लाई दे। सो दैट्स वाई ये कोर्स आपके लिए है। अगले 75 आवर्स, 75 घंटे ही तो मांग रहा हूं ना दोस्त, I am only demanding 75 hours. अरे 75 आवर्स दे दिए तो लाइफ चेंज हो जाएगी। तीसरी बात, अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं जिनको English बोलते भी आती है लेकिन when you speak English you fumble, अटक जाते हैं बोलते बोलते, वर्ड्स नहीं आते हैं, तो भी ये कोर्स आपके लिए दोस्त। सो दैट इज वाई इस संपूर्ण कोर्स कंप्लीटली 75 दिन का कोर्स है दोस्तों, और ये 75 दिन का कोर्स जो है ना ये फ्री है। 75 हार्ड, थोड़ी मेहनत आपसे करवाऊंगा, थोड़ी प्रैक्टिस आपसे करवाऊंगा, लेकिन इसमें तो फायदा तो आपका ही है ना दोस्त, because this course is for you. दोस्तों English has become international language. दोस्तों हम गांव में बैठकर दुनिया के किसी भी देश के साथ, दुनिया के किसी भी कोने के साथ कनेक्ट कर सकते हैं अगर हमें English आती है। अब बहुत हो गया दोस्तों, नए साल पर रेजोल्यूशन ले लो कि आप अपनी प्रेजेंटेशन स्किल को, अपनी पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स को, अपनी English को, अपने कम्युनिकेशन स्किल्स को इंप्रूव करोगे मेरे साथ। दोस्तों I am not demanding anything. मुझे क्या चाहिए? सिर्फ एक one hour. I need your 1 hour daily for next 75 days. 75 दिन में आप अपने आप को बदल दोगे। दोस्तों एक घंटा ऐसे ही वेस्ट कर देते हैं, मोबाइल चलाते चलाते, रील देखते देखते, इंस्टाग्राम पर चले गए, 2 घंटे निकल गए पता नहीं चला, फेसबुक पर चले गए, फालतू वीडियोस देख रहे पता नहीं चला। काम का एक घंटा 70, ये 75 डेज 75 घंटे आपके काम के होने वाले हैं। दोस्तों आज English की डिमांड कहाँ नहीं है बताइए मुझे, कहाँ नहीं है? नौकरी चाहिए English आना चाहिए, प्रमोशन चाहिए English आना चाहिए, आगे बढ़ना है English आना चाहिए, बिजनेस करना है English आना चाहिए, बच्चों का होमवर्क करवाना है English आना चाहिए। आज मेरी कई माताएं बहनें ऐसी हैं जिनके पास एमएससी, एमए, एमबीए तक की डिग्री है, लेकिन English नहीं आने की वजह से अपने छठी क्लास में पढ़ रहे चिंटू का होमवर्क नहीं करवा पाती है। हमें बोलती है सर English सिखा दो, बच्चे को English मीडियम में डाल दिया है बट उसका होमवर्क नहीं करवा पा रहे। क्यों? क्योंकि हमने पढ़ाई जो की है वो कहीं ना कहीं ऐसे मीडियम से की है जो English हमें सिखा नहीं पाया है। So that is why English is the need of our, English need है आज के टाइम की दोस्तों। और आप मुझसे प्रॉमिस करिए कि सर हम वादा करते हैं कि अगले 75 दिन तक We will be with you. तैयार है आप सब लोग? तैयार है? Are you ready for next 75 days? Say yes और नो इन द चैट। अगर तैयार हैं तो मैं कमलेश यादव आपसे वादा करता हूं ये 75 दिन में आपके कम्युनिकेशन को बदल दूंगा। दोस्तों आज के टाइम में कोई गारंटी नहीं लेता है, but I take the guarantee कि अगर 75 दिन 75 आवर्स अगर आप मेरे साथ अटेंड करते हैं Live Class तो मैं आपको पूरी फ्लुएंट English सिखाने की गारंटी लेता हूं। दूसरी बात, दूसरी बात, इस क्लास में क्या-क्या मिलेगा पूरा प्लान बना के चलना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि एक वीडियो यहां देखा, एक वीडियो वहां देखा, ऐसे काम नहीं चलने वाला है दोस्त। I have a complete planning, I have a complete planning. क्या-क्या मिलेगा इस क्लास में? सबसे पहली बात तो ये क्लास कंप्लीटली फ्री रहेगा। आज डे 1 है, ऐसे पूरे डे, डे 2, डे 3, डे 4, डे 5, 75 का, 75 डेज का कोर्स बनाऊंगा। दूसरी बात, दूसरी बात दोस्तों, एक सेकेंड, दूसरी बात, दूसरी बात, क्या बात है, लाखों लोग जुड़ गए हैं, कैमरा, लाखों लोग जुड़ चुके हैं। आई कांट बिलीव इट दोस्तों। लेट मी चेक कितने लोग जुड़ गए हैं, क्या बात है, इतने सारे लोग तो मैंने कभी लाइव देखे ही नहीं है, है ना, इतने सारे लोग तो मैंने कभी लाइव देखे ही नहीं, क्या बात है, कम ऑन गाइस, क्या बात है, हजारों लोग, हजारों लोग, 10,000 के आसपास लोग दे हैव स्टार्टेड वॉचिंग। दोस्तों मजे की बात यह है, इस कोर्स में आपको मैं क्या-क्या देने वाला हूं। सबसे पहली बात आप समझ लो कि 75 डेज में what is my plan. Plan सुन लो, अगर प्लान बनाया है तो प्लान असफल कभी नहीं होगा। Guys I want to tell you one thing कि what English can do in your life, what English can do in your life. दोस्तों, my name is Kamlesh Yadav and I come from a very small village, a village where there are no buses connectivity, a village where there is no internet connection properly. But today you can see I come from Hindi medium, I have studied in a government schools, but only because of English today I am teaching English more than 30 lakh people. I am a confident guy who is speaking English in front of you. And today I have a lots of opportunities from the world, from the every corner of world. People are approaching me, they are contacting me and they are telling me, sir, please come in our institute, sir, please come in our company and give, give us training. दोस्तों, मैं वही लड़का हूं जो पहले खेतों में काम करता था, मजदूरी करता था लोगों के यहां पर, और पैसे थोड़े बहुत कमा के अपनी पढ़ाई पूरी करता था। सरकारी स्कूल में पढ़ा, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा, हिंदी मीडियम में पढ़ा, और इधर काम किया उधर काम किया। ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद समझ में आ गया कि बिना English के पार नहीं हो सकते भैया, इसलिए फिर English सीखी और मैंने वो हर तरीके अपनाए जिससे मैंने English सीखी। और English सीखने के बाद you can see today I am standing in front of you, it's only because of English. आज English की वजह से English की वजह से आज पैसा भी आ रहा है, बहुत सारी नौकरी की अपॉर्चुनिटीज़ भी है, मेरी खुद की टीम है, आज 30 लाख से ज़्यादा लोगों को पढ़ा रहा हूँ, 100 से ज़्यादा टीचर्स मेरे साथ काम करते हैं और दुनिया के लोगों को पढ़ाते हैं। आज Mass Study App पर, हमारे ऐप पर मोर देन 3 लाख स्टूडेंट्स पढ़ाई कर रहे हैं और इससे बेहतर क्या हो सकता है, और आपको भी पढ़ा रहा हूँ। इसलिए English बहुत ज़रूरी है और हमें सीखनी पड़ेगी दोस्तों। हमें क्या करनी पड़ेगी, हम English को हल्के में नहीं ले सकते बेटा, English को हल्के में नहीं लिया जा सकता। So that's why what is the plan guys. सबसे पहली बात मैं आपको क्या-क्या देने वाला हूं इस कोर्स में। सबसे पहली बात पहले सुन लो, प्लान सुनो, क्योंकि प्लान करोगे ना तो मजा आ जाएगा। Live class for 1 hour, रोज 1 घंटे के लिए मैं आपको लाइव क्लास दूंगा and that would be completely free. दूसरी बात, जो मैं पढ़ाऊंगा उसके बहुत बेहतरीन नोट्स आपको देने वाला हूं। ऐसे नोट्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे, मेरी वा-, मेरे प्रॉमिस है दोस्तों। देखो मैं आपको कैसे नोट्स देने वाला हूं। यहां पर नोट्स को देखिए, कितने सिस्टमेटिक नोट्स बनाए। ये सारे नोट्स आपके मोबाइल में डालूंगा कंप्लीटली फ्री। तो हम पहले प्लान बना लेते हैं। क्या प्लान है कि एक तो हमें क्या मिलेंगे दोस्तों, सिस्टमेटिक टॉपिक वाइज नोट्स मिलेंगे। तो टॉपिक वाइज नोट्स मैं आपको देने वाला हूं and that will be completely free. Most important बात बताऊं क्या है इस कोर्स की दोस्तों, इस कोर्स में ना प्रैक्टिस भी करवाऊंगा, आपको कहीं प्रैक्टिस करने के लिए जाने की जरूरत नहीं है। I will take you live practice, face to face practice here on YouTube. Rose practice लूंगा, आधा घंटा पढ़ाऊंगा, अगले आधा घंटा प्रैक्टिस करवाऊंगा आपकी, ताकि आपने जो पढ़ा वो कितना सीखा मुझे पता होना चाहिए। दोस्तों टीचर्स दो प्रकार के होते हैं, एक टीचर वो पढ़ा वो, वो होता है जो पढ़ा दिया, वीडियो में आया, पढ़ा दिया, निकल गया। I am not such kind of teacher guys. I will teach you a topic and then I will take your practice. Whatever I will teach you, I will confirm कि मैंने जो पढ़ाया आपने कितना सीखा और आपको बताऊंगा कि आपने कितना सीखा। तो प्रैक्टिस शीट्स मैं आपको दूंगा, वो भी कंप्लीटली फ्री रहेगी। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊं इस सीरीज का कि इसमें मैं आपको एक बहुत बढ़िया होमवर्क दूंगा, यानी कि रोज आपको एक टास्क मिलेगा दोस्तों। Every day you will get a task. वो टास्क आपको कंप्लीट करके बताना होगा ताकि मुझे कंफर्म हो सके कि पढ़ने के साथ-साथ आपकी पर्सनालिटी में, आपके व्यक्तित्व में डेवलपमेंट हो रहा है, आप आगे बढ़ रहे हो। दोस्तों ये सारी की सारी चीज़ें फ्री है। I am not going to charge anything. अगर आपको फ्री नोट्स चाहिए, प्रैक्टिस शीट चाहिए, होमवर्क चाहिए, तो आपको टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करके मा, Mass Study को ज्वाइन करना पड़ेगा। टेलीग्राम एक ऐप होता है जिसको आप डाउनलोड करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में Mass Study को ज्वाइन कर लेना। इसके अलावा Mass Study App download करना, वहां पर भी आपको मिल जाएगा। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। Zero से पढ़ने का वादा किया है तो Zero से पढ़ाऊंगा। सबसे पहली बात, हमारा पहला टॉपिक आता है कि English की शुरुआत कहां से होती है। दोस्तों मैं एक बात आपको बता देता हूं, कि बार-बार मेरे कई दोस्तों को ऐसा लगेगा कि सर हमें पता है कि English में अल्फ़ाबेट 26 होते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि उन 26 अल्फ़ाबेट्स के कितने साउंड्स होते हैं? Do you know that? हम सबको पता है कि English के में कितने अल्फ़ाबेट्स होते हैं, तो English में जो अल्फ़ाबेट होते हैं वो होते हैं 26। हम सबको पता है दोस्तों, बिल्कुल Zero से पढ़ा रहा हूं। मैंने कहा ना, आप, आपको बिल्कुल English नहीं आती है, Zero से बिल्कुल, इससे, इससे नीचे कुछ नहीं होता है दोस्त, Zero से पढ़ा रहा हूं, अल्फ़ाबेट से नीचे कुछ नहीं होता है। और अगर आप, तो आप अगर ऐसे व्यक्ति हैं जिनको कुछ नहीं आता है तो भी 75 दिन 75 घंटे जिंदगी बदल देंगे। नंबर 2, अगर आप ऐसे व्यक्ति हैं जिनको English समझ में आती है, बोल नहीं पाते, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपको एक्चुअल में English ना सिस्टमेटिक किसी ने पढ़ाई नहीं। आज तक आप ये वीडियो देखा, वो वीडियो देखा, वो देखा, भटकते रहे, भटकती आत्मा जैसी हालत हो गई है, शांति नहीं मिल रही है। शांति Mass Study पर मिलेगी, क्योंकि सिस्टमेटिक पढ़ा रहा हूं। अपने ज्ञान को, पुराने ज्ञान को भूल जाओ, नया सीखना है ना तो दिमाग मत लगाओ, सरेंडर कर दो, अपने गुरु को सरेंडर कर दो कि सर आप जो बोलोगे आज से वो मानूँगा। विश्वास करके देखो एक बार, निराशा नहीं होगी। तो इससे नीचे कुछ नहीं है। अगर आपको मन में लग रहा हो कि सर I know this कि there are 26 letters in alphabet, मुझे पता है, लेकिन सुन ले भाई, बहुत सारे ऐसे राज बताऊँगा स्पोकन English के जो किसी ने नहीं बताए होंगे। Thank you so much. फटाफट लाइक कर दीजिए यार, अभी तक आपने लाइक नहीं किया है। क्लास में आए हो, प्रेजेंट लगाना है, यस सर लाइक बोलना है। जैसे हम फिजिकल क्लास में जाते हैं, हम फिजिकल क्लास में जाते हैं, मॉर्निंग में तैयार होके सर बोलते हैं, अटेंडेंस लेते हैं, हाँ Rahul yes sir, Ramesh yes sir. यहां पर भी अटेंडेंस लगती है। आप जैसे ही लाइक करते हो आपका नाम ऊपर आता है चैट में, लाइक कर दीजिए, आपकी अटेंडेंस लग जाएगी। देखिए 26 लेटर्स होते हैं और पूरा गेम इनका ही है। अगर आपने इनके कॉम्बिनेशन को समझ लिया तो समझो काम हो गया। तो English में कितने अल्फ़ाबेट्स होते हैं दोस्तों? 26 होते हैं। अब इन 26 अल्फ़ाबेट को, है ना, अब आपको समझना पड़ेगा। देखो यहां पर, यहां से मैंने स्टार्ट किया है, ठीक है, आपको समझना पड़ेगा ताकि आपको क्लियर हो पाएगा कि उन 26 अल्फ़ाबेट्स को हमने ना एक चार्ट के माध्यम से समझना है कि अल्फ़ाबेट्स कितने होते हैं बेटा, 26 होते हैं। यहां पर देखिए, ये सारे नोट्स आपको फ्री में दूँगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अल्फ़ाबेट्स कितने होते हैं? 26 होते हैं। अब देखिए इन अल्फ़ाबेट्स को हमने कितने भागों में डिवाइड किया है? दो भागों में। कुछ होते हैं वॉवेल और कुछ होते हैं कंसोनेंट। वॉवेल कितने होते हैं? तो दोस्तों इसमें से जो 5 लेटर्स होते हैं वो वॉवेल होते हैं और बाकी जो बचे 20 होते हैं वो कॉन्सोनेंट होते हैं। आप बोलेंगे सर आपने कहा है कि टोटल तो 26 होते हैं, यहां तो 5 प्लस 20 25 हो रहे हैं, एक कहां गया, वेयर is one? दोस्तों 5 वॉवेल होते हैं, 20 कॉन्सोनेंट होते हैं और एक और भाई साहब होते हैं जिनका नाम है सेमी वॉवेल। तो उसको ना हम यहां पर लिख लेते हैं। तो यहां पर लिख दिया हमने सेमी वॉवेल। मैंने कहा ना डिटेल में पढ़ाऊंगा, ऐसा कोई नहीं पढ़ाएगा जितना मैं डिटेल में आपको ले जाऊंगा। सर वो सेमी वॉवेल कौन सा लेटर है? सर 5 तो यहां रख देंगे, 20 यहां, तो कौन सा वॉवेल है जो सेमी वॉवेल है? दोस्तों मजा आने वाला है।
दोस्तों मजा आने वाला है, ठीक है। तो बताइए, कोई बता सकता है व्हाट इज सेमी वॉवेल? आप में से कोई बता सकता है सेमी वॉवेल कौन सा है? बताइए, बताइए फटाफट बताइए, क्या बात है। चलिए बताइए सेमी वॉवेल कौन सा वॉवेल होता है, बताइए। Come on guys, what is semi vowel? दोस्तों English को ना Zero से पढ़ो और ऐसा पढ़ो कि किसी को पढ़ा दो। मेरे गुरु ने मुझे सिखाया है कि कुछ भी जिंदगी में तू सीखे ना तो ऐसा सीखना बेटा कि सामने वाले को सिखा दो। इसलिए whatever I have studied, I have studied in such a way कि आई कैन टीच यू। वरना मेरा भी कोई English सब्जेक्ट नहीं था, but I learn English in such a way, I learn English from the core of my heart and today I am teaching. बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चों ने कहा कि सर वाई एक सेमी वॉवेल होता है। अच्छा, कोई मुझे बताएगा कि ये वाई सेमी वॉवेल क्यों होता है? ये इसलिए होता है कि इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है ना वाई का, इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है ना वो कभी वॉवेल निकलता है तो कभी क्या निकलता है, कभी कॉन्सोनेंट निकलता है। सर कैसे निकलता है मैं आपको बताता हूँ। देखो ये जो वाई है ना, इसके साउंड दो प्रकार के होते हैं। जैसे मैंने एक लेटर लिखा बेटा, मैंने एक यहाँ पे एक वर्ड लिखा क्राई। अब इस क्राई को जब आप प्रोनाउंस करोगे ना तो इसका प्रोनाउंसिएशन आएगा क्राई। तो यहां पर ये जो ई है ना, ये वाई को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वाला ई, क्योंकि सी आर का मतलब तो क्र हो गया और वाई का मतलब ई हो गया क्राई। जैसे मैंने बोला फ्लाई, तो यहां पर भी जो वाई का उच्चारण है ना, ये निकल रहा है फ्लाई। तो फ्लाई में यहां पर ये जो ई आ रहा है ना, लास्ट वाला इमली का E, that is coming as a E, as a vowel sound. तो यहां पर वाई का उच्चारण क्या हो रहा है, वॉवेल हो रहा है। अब जब हम लिखते हैं तो वाई को तो हम कॉन्सोनेंट में रखते हैं। वाई कहां रखा जाता है? वाई को तो हम कॉन्सोनेंट में रखते हैं, लेकिन यहां पर वाई का उच्चारण तो वॉवेल निकल रहा है। वैसे तो वॉवेल जो होते हैं दोस्तों वो कितने होते हैं? पांच होते हैं। वॉवेल कौन कौन से पांच है? ए ई आई ओ यू, सीधी सी बात है। कॉन्सोनेंट कितने होते हैं? बी सी डी ई, और ये वाई को हम जो है कॉन्सोनेंट में रखते हैं, लेकिन हम एक्चुअल में देखें तो टोटल कॉन्सोनेंट 20 होते हैं और वाई को हम बोलते हैं सेमी वॉवेल, क्योंकि ये हो-, है तो कॉन्सोनेंट, लेकिन इसका जो उच्चारण है वो कभी-कभी वॉवेल भी निकलता है। जबकि इसका उच्चारण बेटा क्या निकलता है? वाई का उच्चारण कभी-कभी कॉन्सोनेंट भी निकलता है। जैसे येलो, अब येलो का मतलब होता है पीला, तो यहां पर जो इसका उच्चारण निकल रहा है वो य निकल रहा है। क्या निकल रहा है? य निकल रहा है। जैसे मैंने बोला यू, तो यू का उच्चारण क्या निकल रहा है? य निकल रहा है। तो यहां पर ये वाई का उच्चारण क्या निकल रहा है? य निकल रहा है। कहने का मतलब ये है कि Y is living life as a double standard. Y कभी कॉन्सोनेंट है, कभी वॉवेल है। आप शुरू से बात को समझना, नोट्स बनाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। पहले इस एक घंटे की लाइव क्लास को समझो, पहले से एक घंटे की लाइव क्लास को समझो, अच्छे से देखो, फिर अगर आपको लगे कि हाँ मुझे नोट्स बनाने हैं तो इस क्लास को रिपीट देख लेना। मैं प्लेलिस्ट में एक 75 हार्ड स्पोकन English की एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, वहां जाके देख लेना। ये सारी की सारी क्लासेस Mass Study App पर मैं कोर्स बना दूंगा, वहां जाके भी देख सकते हैं। तो दोनों जगह सारे वीडियोस अवेलेबल रहेंगे। अभी आपका focus should be on the board. सबसे पहली बात, English जो है ना, पूरे संसार की जितनी भी English है जिसमें लाखों वर्ड्स हैं, ये पूरी English सिर्फ 26 अक्षरों से बनी है। ये 26 लेटर्स जो होते हैं ना, इनका पूरा गेम हमें समझना है। 26 लेटर्स को दो भागों में डिवाइड किया है। 26 लेटर्स को कितने भागों में डिवाइड किया है? दो भागों में डिवाइड किया है। पहला होता है आपका वॉवेल और दूसरा होता है आपका कॉन्सोनेंट। सर वॉवेल कौन-कौन से होते हैं? तो जो 26 लेटर्स होते हैं उनमें ए ई आई ओ यू इनको वॉवेल कहा जाता है और बाकी जो बचे इनको कॉन्सोनेंट कहा जाता है। वैसे 5 वॉवेल होते हैं और बाकी के कॉन्सोनेंट होते हैं। Why they are called vowels? सुनना, ये कोई नहीं बताएगा, मैं बताता हूं। इनको वॉवेल्स क्यों कहा जाता है बेटा? क्योंकि इनको बोलते समय we do not use any part of articulatory system. जब हम ए बोलते हैं तो हम अपने मुंह के किसी भी हिस्से को यूज नहीं करते हैं। बात को समझना दोस्त, जैसे ये हमारा जो है ना, ये हमारा आर्टिकुलेटरी सिस्टम है। अब हम जहां से आवाज निकालते हैं वो होता है हमारा मुंह। यहां से हम बोलते हैं बेटा, है ना, यहां से हम क्या करते हैं, बोलते हैं। और यहां पर एक जबान होती है और ये हमारा कंठ होता है, ठीक है। मैं वैसे अच्छा पेंटर नहीं हूं, बट अगर फिर भी पेंटिंग अच्छी लगी हो तारीफ कर देना। एक बात सुनना ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट है, बात सुन लेना ध्यान से। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है क्लास में, ये बताओ। क्लास में मजा आ रहा है? हाँ सर, बहुत मजा आ रहा है। Thank you so much guys. सबसे पहली बात हमें ये समझना पड़ेगा हमारी आवाज बनती कैसे है। देखो हमारे पास ना, पहले बेसिक्स को समझो। हवा में टेंसेस पढ़ लिए, मॉडल्स पढ़ लिए, गाने सुन लिए English में, मूवीज देख ली, English क्यों नहीं सीख पाए? क्योंकि कभी आपने शुरुआत ना Zero से नहीं की। मैं आपको वादा करता हूं कि 75 दिन तक मेरी क्लास अटेंड की ना, तो आपको English बोलना तो बहुत छोटी बात है, आपको English का टीचर बना के छोड़ूंगा। You will become professor of English. Sir क्या बात कर रहे हो, थोड़ा ज़्यादा हो गया। ज़्यादा नहीं हो गया, अगर ज़्यादा होता तो ये गांव का लड़का गाय भैंस चराने वाला आपको English नहीं पढ़ा रहा होता। But I have experimented the things on myself, I have found various ways. और मैंने देखा है कि हमारे भाई बहनों को English सिखाने का एक तरीका होता है जो होता है शुरू से सिखाओ उनको। एक वीडियो वो देखा, एक वो देखा, किसी ने बोला टेंस पढ़ लो, किसी ने बोला पैसिवाइज पढ़ लो, ऐसे काम नहीं चलता है दोस्त।
ऐसे काम नहीं चलता है। सर कैसे काम चलता है आप बता दो, Zero सीखो। तो जब हम English बोलते हैं तो इनको वॉवेल इसलिए कहा जाता है पांच लेटर्स को, क्योंकि इनको बोलते समय हम अपने फोनेटरी सिस्टम का, ये जो आर्टिकुलेटरी सिस्टम है, इसका कोई भी पार्ट यूज नहीं करते। हमारे शरीर में तीन सिस्टम बने हैं। आवाज कैसे बनती? हवा से आवाज बनती है। हम जो सांस लेते हैं वो सांस हमारे स्टमक में जाती है, चेस्ट में जाती है। तो जो पेट में जो हवा जाती है, आपने देखा होगा सांस लेते हो सांस फूलती है, पेट फूलता है, सांस नहीं फूलती है। तो पेट फूलता है तो उसे कहा जाता है फोनेटरी सिस्टम। मेरे साथ बोलिए फोनेटरी सिस्टम, इसलिए English में फोनेटिक्स आता है। ये जो पेट होता है ना, जो दिखाई नहीं दे रहा होगा, इसको बोलते हैं फोनेटरी सिस्टम। वहां से कुछ हवा तो नाक के बाहर निकल जाती है, पर जिस हवा का बोलकर हम इस्तेमाल करते हैं तो वो हवा यहां पर आती है। और ये जो दिख रहा है ना आपको, इसको कहा जाता है फोनेटरी सिस्टम। ये, ये पेट है, नहीं इसको हम कहेंगे, सॉरी एक मिस्टेक हो गई, जो पेट होता है इसको रेस्पिरेटरी सिस्टम कहेंगे, रेस्पिरेटरी। और यहां पर जो आएगा, मतलब पेट को कहेंगे, जो पेट में हवा रहेगी उसे कहेंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम, और जो यहां पर हवा रहेगी बेटा इसे कहेंगे फोनेटरी सिस्टम। ये क्या होता है, यहां पर हमारे दो वोकल कार्ड्स लगे हैं। क्या लगे हैं? वोकल कार्ड्स। ये वोकल कार्ड्स लगातार ऐसे हवा को काटते हैं और साउंड्स में कन्वर्ट करते हैं। तो ये होता है हमारा, ये वाला जो हिस्सा होता है इसे कहा जाता है फोनेटरी सिस्टम, यानी कि फोनेटिक्स। और उसके बाद जो सबसे ऊपर आता है इसे कहा जाता है आर्टिकुलेटरी सिस्टम। क्या कहा जाता है? आर्टिकुलेटरी सिस्टम। यानी कि जब आप कोई भी लैंग्वेज बोलते हैं तो हम मुंह से बोलते हैं। अब जब मुंह से हम बोलते हैं English तो हम 26 में से 5 वॉवेल बोलते हैं और बाकी बचे हुए क्या बोलते हैं? कॉन्सोनेंट बोलते हैं। जब आप ए बोलते हो तब आप किसी भी, हमारा जो मुंह है इसमें अलग-अलग हिस्से हैं, तो इस पूरे मुंह के भागों को कहा जाता है आर्टिकुलेटरी सिस्टम। क्या कहा जाता है? आर्टिकुलेटरी सिस्टम। आर्टिकुलेटरी सिस्टम। अब यहां मुंह के भागों को अलग-अलग हिस्सों में बांटा गया है। ऊपर के जो लिप होते हैं, ये होठ ऊपर का है, इसे कहा जाता है अपर लिप। नीचे वाले होठ को लोअर लिप। हमारी जो टंग होती है, टंग, इसकी जो पहला भाग होता है, जो कॉर्नर होता है, इसे कहा जाता है टिप ऑफ द टंग। पीछे होता है मिड ऑफ द टंग और बैक में होता है बैक ऑफ द टंग। ऊपर जो गुदगुदी होती है इसे कहा जाता है हार्ड पैलेट, नीचे होता है सॉफ्ट पैलेट। ये पूरा का पूरा सिस्टम होता है आर्टिकुलेटरी सिस्टम, जिससे हम क्या करते हैं, हम आवाज निकालते हैं। What we do, we produce sound. अब जब मैं ए बोलूंगा तो ए को बोलते समय मैं किसी भी आर्टिकुलेटरी सिस्टम का यूज नहीं करूंगा। ए मैंने ना मुंह ऊपर नहीं किया। जैसे मैंने बोला बी, तो बी में मेरे लिप्स बंद होते हैं। बी बोल के देखो, बी बी, तो आपको लिप्स को टच करना पड़ेगा। अपर लिप और लोअर लिप टच होते हैं तो बी निकलता है। बी प, प। तो जब आप अपने होठों का, जबान का, हार्ड पैलेट का, सॉफ्ट पैलेट का यूज करते हो और उनको टच होके कोई साउंड निकलता है तो वो कॉन्सोनेंट कहलाता है। व्यंजन को बोलने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कहीं ना कहीं मुंह के पार्ट्स के इस्तेमाल करने पड़ेंगे। लेकिन वॉवेल को बोलने के लिए हमें जैसे बोलना ई, तो मेरा मुंह खुला का खुला है, मैंने लिप्स को टच नहीं किया। ई, आई, ओ, ओ। देखो आप सब लोग मेरे जैसे है ना, आप सब लोग पता है क्या कर रहे हो, आप सब लोग मेरे जैसी प्रैक्टिस कर रहे हो। हाँ बोल के देखो भाई, बोल के देखो, कोई दिक्कत थोड़ी। मजा आ रहा है ना आज, लाइक करो। आज पांच, अगर आपको सच में मेरी क्लास में अच्छा लग रहा है ना, एक रिक्वेस्ट करता हूं, आप जैसे ऐसे कई हमारे माताएं बहनें हैं, हमारे कई दोस्त हैं, हमारे कोई कई रिश्तेदार हैं जिनको इस ज्ञान की ज़रूरत है। कोई ऐसा टीचर जो इतना डिटेल में पढ़ा है, इतना आराम से पढ़ा है, फ्री में पढ़ा है, तो उनको ये वीडियो ज़रूर भेजना। आपने अपने दोस्तों के व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर चुटकुले भेजे होंगे जिनका कोई सेंस नहीं है, टाइम वेस्टिंग होता है, मूवीज़ के सीन भेजे होंगे। आज अपने दोस्तों को ये 75 हार्ड का कोर्स का लाइव क्लास का लिंक भेजो, कम से कम 5 व्हाट्सएप ग्रुप में लिंक भेजो, फिर देखो मजा आएगा। पानी लाना है ना। चलिए तो मैं पानी पी लूं। अब मैं जो पानी पी रहा हूं ना, वो अपने आर्टिकुलेटरी सिस्टम से पी रहा हूं। पानी पिया आर्टिकुलेटरी सिस्टम से, फोनेटिक्स में गया और यहां से नीचे रेस्पिरेटरी सिस्टम में गया। फटाफट लाइक करो, स्टे फटाफट लाइक करो। तो मैं बता रहा था आपको कि जब आप इनको बोलते हो ना, तो कोई साउंड, कोई हम हमारे बॉडी का, हमारे मुंह का किसी हिस्से का यूज नहीं करते हैं, इसीलिए ये कहे जाते हैं वॉवेल्स। वॉवेल्स क्यों कहा जाता है? इसीलिए कहे जाते हैं। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा दोस्तों, आपके मन में क्या सवाल आ रहा होगा मैं आपको बताऊं। आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि भाई ये बताइए सर कि अल्फ़ाबेट कितने होते हैं? अल्फ़ाबेट कितने होते हैं? 26 होते हैं, लेकिन जो इनके साउंड होते हैं ना दोस्तों वो ज़्यादा होते हैं। तो पहले हम साउंड की बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखो दोस्तों, आप जब English बोलते हैं ना, तो English की सबसे छोटी यूनिट कौन सी होती है? English की सबसे छोटी यूनिट होती है साउंड। अब चूंकि हमारे पास 26 लेटर्स जो हैं, लेटर्स कितने हैं? 26, लेकिन ये 26 लेटर्स को हमने दो भागों में बांट दिया। एक तो हमने बांट दिया वॉवेल में और एक हमने बांट दिया कॉन्सोनेंट में। अब साउंड की बात करते हैं, क्योंकि साउंड समझ में आ गया ना तो कभी English में अटकोगे नहीं दोस्त। अब जो वॉवेल साउंड्स होते हैं ना, इनके टोटल ये लेटर्स तो 5 होते हैं, लेकिन इनके टोटल साउंड होते हैं 22, 22 साउंड्स होते हैं, है ना। और कॉन्सोनेंट की अगर बात करूं तो कॉन्सोनेंट में अगर हम वाई को भी यहां रख देते हैं, मान लेते हैं कि हमने वाई को इधर रख दिया, तो वाई को रखेंगे तो कितने बचेंगे? यहां बचेंगे 21। कितने बचेंगे? 21 बचेंगे। लेकिन इन 21 लेटर्स के जो साउंड्स होते हैं वो होते हैं 24, यानी कि 22 प्लस 24 इज इक्वल टू कितने हो गए? 46 हो गए। अब बात को समझना, ये बड़ी गूढ़ रहस्य की बात बता रहा हूं।
Thank you so much guys. बहुत सारे बच्चों ने ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका से भी ज्वाइन किया है, नेपाल के तो बहुत सारे बच्चे ज्वाइन करते हैं, पूरा इंडिया के लोगों ने हमारे आज की लाइव क्लास में ज्वाइन कर रहा हूँ। ऐसे ऐसे स्पोकन English के राज बताऊंगा, मजा आ जाएगा। English टीचर बनाऊंगा आपको, प्रोफेसर बनाऊंगा अगले 75 दिन में। हार्ड का मतलब होता है डिटेल में पढ़ना, मेहनत करके पढ़ना। दोस्तों लोग English क्यों नहीं सीख पाते पता है? Because they do not have a consistency. पूरी दुनिया के लिए आपके पास टाइम है, दिन भर नौकरी करते हो, जॉब करते हो, बिजनेस करते हो, घर परिवार में रहते हो, आप खुद को इंप्रूव कब करोगे भाई? नए साल से आज 1 जनवरी हुआ है, खुद के साथ प्रॉमिस करो कि सर 75 दिन में English इंप्रूव करूंगा, ये वादा करता हूँ। कमेंट में लिख के जाना और क्लास कैसे लगी बताना ज़रूर। आज की क्लास लंबी भी चल सकती है। देखिए 26 लेटर्स होते हैं, 5 वॉवेल होते हैं, बाकी हमने कर दिए कॉन्सोनेंट, इसमें वाई भी हमने रख लिया। और अब ये जो 5 वॉवेल होते हैं ना, इनके जो उच्चारण होते हैं ना भाई, इनके उच्चारण कितने होते हैं? 22। आप समझाने की कोशिश क्या कर रहा हूं वो समझना। लेटर्स तो 5 है, यहां पर ए ही, यहां पर देखना, बात को समझना बहुत मजा आएगा। लेटर्स कितने हैं, वॉवेल कितने, ए ई आई ओ और यू। लेकिन एक, एक के कई रूप है। हम बोलते हैं ना, अरे भगवान के तो अनेकों रूप हैं, अनेकों रूप है भैया, ईश्वर के, अल्लाह के अनेकों रूप है। देखो ए है ना, तो यहां पर मैंने लिखा कार, तो यहां पर इस ए का मतलब हुआ आ, इस ए का मतलब क्या हुआ, आ हुआ, है ना। अब मैंने यहां पे लिखा, यहां पर लिखा केट, तो यहां पर इस ए का मतलब हुआ क्या हुआ, यहां पर इस ए का मतलब हुआ ए। बात समझ में आई कि नहीं आई? मुद्दे की बात समझ में आई कि नहीं आई? आपने बोला car, I have a car, मेरे पास कार है, तो कार में ये जो अ लगा है इसकी आ की मात्रा है, यानी कि एक साउंड हो गया। पर इसी ए का एक और साउंड है ए, जब आपने बोला कैट, तो यहां पर क्या साउंड हो गया भैया, यहां पर क्या साउंड हो गया, ए हो गया। यानी कि कार के दो साउंड हो गए ना दोस्त। जब दो साउंड हो गए तो लेटर तो एक ही है ए, उसके उच्चारण कितने हो गए, दो। इसीलिए ये जो 5 लेटर्स हैं ना दोस्त, इनके टोटल उच्चारण कितने निकल सकते हैं, कितने निकल सकते हैं, 22, 22 साउंड्स निकलते। ये लोग बताते नहीं, सीधा टेंस पढ़ लो, मॉडल्स पढ़ लो, अरे सब पढ़ाऊंगा भाई, ऐसे पढ़ाऊंगा जिंदगी में कभी नहीं पढ़ेंगे, इतना डीप में पढ़ाऊंगा, 75 दिन इसीलिए लिए हैं, ठीक है। तो अब बात आती है, ये जो साउंड आपको जो कॉन्सोनेंट दिखते हैं ना बेटा, ये कॉन्सोनेंट्स कितने होते हैं, 24 होते हैं। लेकिन 24 कॉन्सोनेंट्स के साउंड्स कितने निकलते हैं, 26, क्योंकि कई बार सी एच का क्या साउंड निकलता है, च निकल आता है। सी एच का क्या निकल आता है, च निकल आता है। केमिस्ट्री, सी एच का मीनिंग कभी-कभी क भी निकल आता है। केमिस्ट्री में सी एच मतलब के होता है। मैंने बोला चार्ज, तो चार्ज में क्या निकल रहा है, अब यहां देखो ये लिखा मैंने वर्ड, तो यहां पर चार्ज में क्या निकल रहा है, इस सी एच का मतलब च निकल रहा है। जबकि मैंने बोला केमिस्ट्री, तो केमिस्ट्री में यहां पर देखो इसका मतलब क्या निकल रहा है, इसका मतलब क निकल रहा है। आपको दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा ऊपर लिख देता हूं, क लिख रहा हूं।
इस तरीके से। समझ में आया? आप में से बहुत सारे लोग बोले सर मज़ा आ रहा है पढ़ने में, बहुत मज़ा आ रहा है। मज़ा आ रहा है तो लाइक करो और 5 लोगों को शेयर करना, अपने 5 घासीराम दोस्तों को। आपके ऐसे दोस्त जो टाइम पास करते हैं, ऐसी महिलाएँ जो सिर्फ फालतू बातें करती है, उनको ये कोर्स डेडिकेट है। एक बच्चे ने मुझे पूछा कि सर आप ये जो Live Class ले रहे हो 75 दिन तक, आप किसको डेडिकेट करना चाहते हो? मैंने कहा भैया मेरी सारी Live Classes हमारे देश की उन बहनों, उन माताओं को डेडिकेट है जो मेरी माताएँ बहनें घर रहकर सिर्फ उनको रोटी बनाने की मशीन समझा जाता है। मेरी वो माताएँ बहनें जिसमें कुछ लोग महिलाओं को ये समझते हैं कि महिलाओं को तो घर रहना चाहिए। मेरी कई ऐसी बहनें हैं जिन्होंने बी ए एम ए कर लिया है, B S C M S C कर लिया है, लेकिन पढ़ाई डिग्री होने के बावजूद सिर्फ वो घर रहती है, उनको बाहर नहीं जाने देते। इसलिए मैं उन बहनों को कहना चाहता हूँ कि आप English सीखकर घर बैठे आप अपना लैपटॉप लेके, मोबाइल लेके आप कोई भी जॉब कर सकती हैं। टेलीकॉलर की जॉब कर सकती हैं, अमेजॉन फ्लिपकार्ट के लिए काम कर सकती है। अगर आपको बहनों English आ जाएगी ना तो फिर आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपका पति कभी आपको ये बोल नहीं पाएगा कि मैं तुझे बैठ कर खिला रहा हूँ। तो ऐसी माताओं बहनों को मेरा पूरा 75 दिन का कोर्स समर्पित है और उनके लिए मैं हूँ, इसलिए आप ज़रूर सीखें। और वो सभी माताएँ बहनें आपकी भी बहन होगी, उसने बेचारे ने ग्रेजुएशन कर लिया है, आपको समझ में नहीं आ रहा है। अरे कई लड़कियाँ ऐसी होती है एमबीए करके फ़ोन लगाती, सर एमबीए कर लिया है, जॉब नहीं मिल रही है। क्यों नहीं मिल रही है? सर English नहीं आती, दुनिया के सारे इंटरव्यूज तो English में होते हैं। मैंने कहा Mass Study ज्वाइन करो। इस तरीके से आप पॉइंट पर आ जाते हैं। तो यहाँ पर हमने ये कंसेप्ट समझ लिया, एक कंक्लूजन करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। अल्फ़ाबेट कितने होते हैं बेटा? 26 होते हैं, 5 वोवेल होते हैं, बाकी के बचे हुए 20 कॉन्सोनेंट होते हैं, प्लस एक क्या होता है? सेमी वोवेल होता है। वॉवेल क्या होते हैं? जिनको बोलते समय कोई आर्टिकुलेशन वाला पार्ट यूज नहीं करते हैं, इसलिए इन्हें वॉवेल कहा जाता है। इनके टोटल साउंड्स कितने होते हैं? 22 होते हैं। कॉन्सोनेंट क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट वो लेटर्स होते हैं जिनको बोलते समय, जिनको बोलते समय क्या होता है, हम अपने पार्ट्स ऑफ मुँह यानी कि मुँह के पार्ट्स का इस्तेमाल करते हैं। ये कितने होते हैं टोटल? हम मान लेते हैं कि ये 20 होते हैं और इनके साउंड कितने होते हैं? 26 होते हैं, ठीक है। और एक हमारा भाई क्या बच गया? सेमी वोवेल बच गया, ठीक है। अब आगे बढ़ जाते हैं, आप यहां से समझते हैं। अब मैं आपको बिल्कुल Zero से पढ़ा रहा हूं, वादा किया है, बस एक निवेदन है। कई बार आपको इस कोर्स में ऐसा लगेगा कि सर ये तो हमें पता है, ये तो हमें पता है अल्फ़ाबेट कितने होते हैं। देखो आपको पता हो तो भी शांति से बैठे रहो दोस्त, स्पीड बढ़ा के देख लेना, लेकिन कुछ भी चीज़ छोड़ना नहीं, क्योंकि छोड़ोगे ना, अगर थोड़ा सा भी 5 मिनट का भी छोड़ दिया तो फिर बात वहीं आ जाएगी कि 6 साल से सीख रहे हो, लेकिन English नहीं आएगी। आपको लास्ट में ऐसी ऐसी प्रैक्टिस करवाऊंगा, मजा आ जाएगा। ये सारे नोट्स मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा। Mass Study टेलीग्राम एक ऐप आता है, डाउनलोड करो, Mass Study को ज्वाइन कर लो और Mass Study App जरूर डाउनलोड कर लो, Mass Study App डाउनलोड करो। और अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका ज़बरदस्त लग रहा है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके पेड क्लासेस में आ सकते हो। लेकिन पेड क्लासेस उनके लिए जो थोड़ा सा अच्छा पढ़ना चाहते हैं, जो पैसे दे सकते हैं। ये मेरा कोर्स यहाँ पे फ्री है, I will not charge anything. ठीक है, चलिए यहां पर आते हैं। भैया सबसे छोटी इकाई क्या होती है? साउंड होती है, है ना। अब साउंड पे मैंने आपको पूरी महाभारत बता दी। अब साउंड से बनता है आपका क्या बनता है भाई? लेटर बनता है। लेटर क्या होता है सर? भैया लेटर नहीं पता है, जैसे लेटर ए होता है, बी होता है, सी होता है और डी होता है। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। जब ग्रुप ऑफ लेटर्स बन जाते हैं, हम लेटर्स में थोड़ी बोलते, बचपन में पैदा हुए हमने बोला था English में A for apple, B for ball, C for cat, D for dog. ठीक है, तो हमें ध्यान रखना है, जब लेटर्स को हम इकट्ठा कर देंगे तो ये बन जाएगा आपका वर्ड। वर्ड क्या होता है? A group of letters which has a sense. जब किसी लेटर्स का ग्रुप बन जाता है उसका सेंस होता है। जैसे मैंने यहां पे लिखा कैट, तो ये एक वर्ड है। मैंने यहां पे लिखा पेन, तो ये एक वर्ड है। अब वर्ड के ग्रुप से क्या बनता है? तो वर्ड के ग्रुप से बन जाता है मित्र, वर्ड के ग्रुप से बनता है सेंटेंस। क्या बनता है? सेंटेंस। सेंटेंस क्या होता है? Group of a sentence, group of words. जब कुछ वाक्यों का एक मीनिंग हो, जैसे मैंने कहा कि she has a pen, समझ में आया? तो group of words, group of words, group of words are called a sentence. सबसे छोटी यूनिट क्या है? साउंड है। सबसे छोटी यूनिट क्या है? साउंड है। साउंड मिलकर क्या बनते हैं? लेटर्स बनते हैं। लेटर्स से क्या बनता है? वर्ड बनता है। और वर्ड इकट्ठे हो जाएंगे तो क्या बन जाएगा? एक सेंटेंस बन जाएगा। और सेंटेंस मिलके आपके बनाते हैं स्पीच या पैराग्राफ। स्पीच या क्या बनाते हैं? पैराग्राफ बनाते हैं। क्या बनाते हैं? पैराग्राफ बनाते हैं, जो आप सीख रहे हैं, ये बनाते हैं भैया। और यहां से फिर आप अंग्रेजी स्पीकिंग स्टार्ट करते हैं। समझ में आया? अब हमें, अब आप में से कई लोग होंगे जिनको यह पता है साउंड्स क्या होते हैं, अच्छी बात है, बधाई हो, कॉन्ग्रेचुलेशंस। आप में से कई लोग वो भाई बहन हैं जिनको ये पता है लेटर्स क्या होते हैं। हाँ सर, अभी तो आपने बताया 26 लेटर्स होते हैं। रिवीजन करना मेरे दोस्त, इस क्लास को खत्म होने के बाद अगर बाद में आए हो ना तो एक बार फिर से देखना, एक बार फिर से, क्योंकि Zero से नहीं देखोगे ना तो पूरा गए भैंस पानी में।
गई भैंस पानी में। इसलिए अगर लेट आए हो कोई दिक्कत नहीं है, टाइम नहीं होना तो क्लास रोज होगी, आप रिकॉर्डेड क्लास भी देख सकते हो, यूट्यूब पर से क्लास डिलीट नहीं होती है। लेटेस्ट अगर आपका लेवल यहाँ तक है, सर मुझे तो कुछ नहीं आता है, मेरे को तो केवल पढ़ते आती, तो भी English सिखाएगा तुम्हारा भाई। तीसरी बात वर्ड, लेटर से वर्ड, वर्ड्स पढ़ते आते हैं ना तो भी सीख जाओगे। आप में से कई लोग हैं जिनको सेंटेंस बनाते आते हैं, मैं सिखा दूँगा उसके आगे की English. अगर आप में से कई लोग हैं जिनको अंग्रेजी स्पीच करते आती है, तो हमें ना इस लेवल तक जाना है। हमें कहाँ जाना है? हमें we have to learn English speaking, speaking सीखना है। मैं आपको बताऊँगा। समझ में आ गया? समझ में आ गया? हाँ सर आ गया है। यूट्यूब पे देख रहे हो तो स्क्रीनशॉट ले लो, Mass Study App पर देखोगे तो स्क्रीनशॉट नहीं ले पाओगे, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है। वैसे सारे नोट्स शेयर करूँगा भैया, वादा किया है, पूरा फ्री में, यानी पूरा फ्री में, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए दोस्तों, अल्फ़ाबेट जो ए टू जेड होते हैं ना, मैं पानी पी लूँ थोड़ा सा ना कैमरा, हाँ वहाँ से कर लो जो आ रहे हैं ना मैक्सिमम, वेरी गुड। देखिए <clears throat> वैसे I am so happy today कि हज़ारों लोगों ने ज्वाइन किया है आज live session. I am so happy, you really you know welcomed me with है ना बुके ऑफ फ्लावर्स, बहुत मज़ा आ गया। चलिए, और मैं वादा करता हूँ कि English से बोलना नहीं सिखाऊँगा, प्रोनाउंसिएशन कैसे इंप्रूव करना है वो बताऊंगा, राइटिंग स्किल्स कैसे इंप्रूव करना है वो भी बताऊंगा। लोग समझते हैं English बोलने का मतलब होता है सिर्फ English बोलना। अरे English बोलने के लिए नहीं सीखना है। अगर बॉस ने बोल दिया कि अपने कस्टमर को मेल करो, क्या आपको मेल आता है? क्या आप 2024 के लिए तैयार है? 2024 पूरा का पूरा English का होने वाला है। आपकी कहीं नौकरी लगेगी ना तो आपका बॉस बोलेगा बेटा वो रामचंद्र एंड सन्स को मेल करो। आप ये लिखोगे क्या कि प्रिय ग्राहक आपका माल अभी तक नहीं पहुँचा है? अरे वो माल ना किसी चरस गांजे को माल समझ लेगा, क्योंकि माल को माल नहीं बोलते हैं, मॉल बोलते हैं। इसलिए ध्यान रखना, कहीं भूल ना जाना। मैं चाहता हूं कि आपके अंदर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स होनी चाहिए। मैं चाहता हूं आप बेहतर बनो, मैं चाहता हूं आप परफेक्ट बनो, क्योंकि 2024 में अगले 3 महीने में हमें सबसे पहला काम करना है English को उड़ा के फेंक देना है, ताकि आगे जितना भी जीना हो, 30 साल, 40 साल, 50 साल, English की टेंशन नहीं होना। अमेरिका जाओ, मुंबई जाओ, साउथ में जाओ, नॉर्थ में जाओ, टेंशन नहीं, English आनी चाहिए। ठीक है दोस्त, चलिए। अच्छा कैसा लग रहा है? मज़ा आ रहा है? मज़ा आ रहा है? चलिए, thank you so much guys. तो अल्फ़ाबेट में ए टू जेड 26 लेटर्स होते हैं। हमने इन 26 लेटर्स को बेटा दो भागों में बांटे हैं। सबसे पहला होता है रिटर्न English, है ना। सबसे पहली बात क्या होती है? रिटर्न English. तो लेटर्स को जो हम, जो 26 लेटर्स होते हैं ना, we have divided these letters into two parts. Written में जो रिटर्न में लेटर्स होते हैं उनको हम English को दो प्रकार से लिखते हैं, या तो हम कैपिटल में लिखते हैं या फिर हम स्मॉल में लिखते हैं। कैपिटल में कैसे लिखते हैं? ए बी सी, हमने लिखा डी, ये सारे के सारे कैपिटल लेटर्स होते हैं जिनको हम अपनी राइटिंग में इस्तेमाल करते हैं। तो ये क्या हो गया?
ये क्या हो गया? कैपिटल लेटर्स हो गया। ले लिया स्क्रीनशॉट? ये क्या हो गया? कैपिटल लेटर्स हो गया, ठीक है। तो कैपिटल लेटर्स क्या होते हैं? तो रिटर्न English को दो भागों में बांटते हैं, या तो हम कैपिटल में लिखते हैं या फिर हम स्मॉल में लिखते हैं। स्मॉल में कैसे लिखते हैं? ए बी सी डी। तो हमें सीखना पड़ेगा। आप में से कई मेरे भाई बहन ऐसे हैं, सर हमें तो कर्सिव हैंडराइटिंग आती नहीं है। उसका समाधान भी बताऊंगा कल की क्लास में। आज मुझे स्टार्ट करना है क्लास। कर्सिव हैंडराइटिंग कैसे इंप्रूव करना है, आपकी राइटिंग इंप्रूव करवाऊंगा, आपका प्रोनाउंसिएशन इंप्रूव करवाऊंगा और आपको धीरे-धीरे English बोलना भी सिखाऊंगा। तो letters can be divided into two parts. Written में दो भाग होते हैं और लेटर्स का एक और पार्ट होता है, एक और सेगमेंट होता है और वो होता है आपका ओरल। अब ये ओरल पार्ट क्या होता है बेटा? ओरल का मतलब होता है मुंह से बोली गई English. अब जो English मुंह से बोली जाती है ना दोस्त, उसको दो भागों में बांटते हैं, वॉवेल और कॉन्सोनेंट। अभी मैंने आपको बता दिया, बार-बार एक ही बात को बताने से मतलब नहीं है। बता दिया कि पांच वॉवेल्स होते हैं और बाकी बचे 21 कॉन्सोनेंट्स होते हैं। वाई को लगाकर बोल रहा हूं वरना कंफ्यूज मत होना, क्योंकि वाई सेमी वॉवेल है, पर हम जब गिनते हैं ना तो वाई को कॉन्सोनेंट में रखते हैं। आगे बढ़ जाते हैं, अब यहां तक तो आ गए। अब देखो, ये मैंने आपको बता दिया है कि भाई लैंग्वेज की सबसे छोटी यूनिट लेटर्स होती, उसके पहले साउंड आता है। लेटर्स ये रहे, लेटर्स के ग्रुप को क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं वर्ड बोलते हैं। और वर्ड्स के ग्रुप को क्या बोलते हैं? वर्ड्स के ग्रुप को सेंटेंस बोलते हैं। ये सारे नोट्स मैं आपको देने वाला हूँ, आपको चिंता नहीं करना है। पूरा का पूरा पीपीटी मैं टेलीग्राम ऐप पर डाल दूंगा, Mass Study पर। टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में। दूसरा, ये सारे नोट्स एक ही जगह पर अवेलेबल रहेंगे Mass Study App पर। तो Mass Study App पर ना मैं कोर्स क्रिएट कर दूंगा जहां पर सारे वीडियोस, सारे नोट्स और सारी प्रैक्टिस शीट अवेलेबल रहेगी। ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं। आप देखिए, जब भी कोई सेंटेंस बनाते हैं, आप लॉजिक समझो, English क्यों नहीं सीख पाए? क्योंकि हमने ना बेसिक्स पर काम नहीं किया। अगर कोई मकान बना रहे हैं, उसके फाउंडेशन पर अगर काम नहीं किया तो बिल्डिंग गिरना तय है। हम क्यों नहीं English सीख पाए अभी तक? क्योंकि हम ना ऊपर ऊपर ही काम करते रहे। हम किसी बिल्डिंग को देखते हैं, अरे बाप रे, what a beautiful building it is. अरे उसके फाउंडेशन को देखो भाई। फाउंडेशन क्या होता है? कोई भी सेंटेंस मुख्यतः तीन भागों से मिलकर बना होता है, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। ये तीन चीजें होती है। जब भी कोई सेंटेंस बनाया जाता है उसमें तीन चीजें होती है, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। जैसे मैंने एक सेंटेंस बोला, मैंने कहा आई गो स्कूल। यहां पर आप देखेंगे कि यहां पर कितने चीजें भैया, यहां पर तीन वर्ड हैं। ये जो आई है ये क्या है बेटा? ये एक सब्जेक्ट है, ये गो है ये एक वर्ब है, और ये स्कूल है ये एक ऑब्जेक्ट है। तो अभी आपको बेसिक कंसेप्ट को समझना पड़ेगा, क्योंकि हमें ना English बोलना भी सीखना है और English लिखना भी सीखना है। तो इसलिए कोई भी सेंटेंस, जितने भी सेंटेंस, अगर मैं यहां खड़ा होके ना English बोलो ना तो मैं जितने भी सेंटेंसेस बोलूँगा उसमें तीन चीज़ें कॉमन रहेगी, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। फॉर एग्जांपल मैं बोलता हूँ, hi guys, how are you, I hope you are doing well, finally 2024 has started and you must have a resolution like you want to learn English. So if you wish to learn English then you have to join my live sessions every day at 8 p.m. on Mass Study YouTube channel. In these live sessions, I'll give you a complete free sessions, I'll give you free notes, I'll give you free homework, I'll give you free worksheets. Everything will be free. The only one request I want to make with you is to give your time. मैंने ज्ञान बांट दिया, अंग्रेजी बोली मैंने, अंग्रेजी बोली तो मैंने क्या बोला, मैंने बोला सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। जिस इंसान को सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन समझ में आ गया ना, English आ गई। अब हमें यह समझना पड़ेगा कि जब हम कोई सेंटेंस लिखते हैं तो कौन-कौन सी चीजें यहां पर आ सकती है। क्या मैं इस सेंटेंस को ऐसा बोल सकता हूं बेटा कि गो आई स्कूल, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं? बताओ बताओ बताओ। घासीराम बैठा है मेरा दोस्त, मेरे दोस्त का नाम है घासीराम, मेरा दोस्त है वो, वो बोल रहा है सर नहीं हो ही नहीं सकता है। पहले हाँ बोलता था, मैंने कहा क्यों नहीं हो सकता है? बोले सर घासीराम हूं इसका मतलब ये नहीं कि कुछ नहीं आता है। मैंने कहा बता कैसे नहीं आता है? बोले सर गो आई स्कूल क्या होता है? तो मैंने कहा इसमें दिक्कत क्या है गो आई स्कूल में? बोले सर हर सेंटेंस का एक पैटर्न होता है, आप कपड़े पहनते हो तो आप पैंट ऊपर पहनते हो और शर्ट नीचे पहनते हो क्या? मेरे को शर्म आ गई, मैंने कहा नहीं यार ऐसा तो नहीं करता हूं। तो बोले सर वही तो कहना चाह रहा हूं कि शर्ट की जगह ऊपर है और पैंट की जगह नीचे, तो ये आप शर्ट को नीचे मत ले जाओ और पैंट को ऊपर मत ले जाओ। समझ में आया कि नहीं आया? इसीलिए जब भी आप English बोलते हो ना तो सब्जेक्ट आगे आता है, वर्ब बीच में आती है और ऑब्जेक्ट लास्ट में आता है। अब आपको ये पता चल जाए कि सब्जेक्ट क्या-क्या होते हैं तो आप हमेशा आगे रख दोगे। तो सब्जेक्ट क्या-क्या होते हैं, तो यहां देखो, सब्जेक्ट उस शब्द या शब्द समूह को कहते हैं जिसके बारे में सेंटेंस में कुछ कहा जाता है। सब्जेक्ट की जगह पर नाउन या प्रोनाउन आ सकता है। सब्जेक्ट क्या होता है? जिसके बारे में कुछ कहा जाए। मैंने कहा वह कपड़े धोता है, कपड़े कौन धोता है? वह, वह यानी ही। मैंने कहा हम तो नाचते हैं, नाचते कौन है? अरे कौन नाच रहा है? हम, हम माने वी। तो जिसके बारे में कुछ कहा जाता है, जिसके बारे में कुछ कहा जाता है वो सब्जेक्ट होता है दोस्त। समझ में आया? तो सब्जेक्ट या तो नाउन होगा या प्रोनाउन होगा। सर नाउन प्रोनाउन क्या होते हैं वो फुर्सत में बताऊंगा दोस्त, ठीक है। पहले ये समझो कि सब्जेक्ट हम जब सेंटेंस बनाएंगे तो दो प्रकार के होंगे, या तो ही, she, it, name, या कोई सिंगुलर वर्ड। सिंगुलर है जिसका नंबर एक हो। घासीराम उधर से बोल रहा है सर मैं भी सिंगल ही हूं। मैंने बोल रखा है घासीराम को कि तू टेंशन मत ले, English सीख गया ना तो तू, तू प्लूरल हो जाएगा। वो कैसे? वो ऐसे कि English बोलेगा तो कुछ लोग इंप्रेस हो जाएंगे, और कुछ लोग इंप्रेस हो जाएंगे तो तू भी, तेरी भी सगाई हो जाएगी, शादी हो जाएगी, गर्लफ्रेंड बन जाएगी। यही सुनना चाहता है ना, तो English सीख ले पहले। समझ में आया?
मूवी देखी ना थ्री इडियट, क्या बनना है? कामयाब मत बनो, क्या बनो? काबिल बनो, ठीक है। तो ही, she, it, name और सिंगुलर ये सब्जेक्ट्स हो सकते हैं, I, we, they, you, I, we, they, you या फिर प्लूरल। तो ये सारे के सारे वर्ड्स बेटा सब्जेक्ट होते हैं। अरे सर कितने बढ़िया नोट्स बनाए आपने, है ना। बचपन से सर कॉपी माँगता आ रहा हूँ, सर ये नोट्स भी दे दोगे? मुझे पता है आप में से कई लोग ऐसे हैं जो खुद के नोट्स कभी नहीं बनाते हैं, मांग मांग के चलाते हैं, इसलिए सारे नोट्स आज दिन भर आठ घंटे बैठा हूँ, सुबह आठ घंटे बैठ के सारे नोट्स बनाए हैं मैंने, ताकि आपको तकलीफ ना हो। ये नोट्स आपके मोबाइल में डाल दूँगा, टेलीग्राम पर Mass Study ज्वाइन करो, वहाँ पर डाल दूँगा। दूसरी बात, Mass Study App पर भी कोर्स में मिल जाएँगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमें ये समझना पड़ेगा, क्योंकि मुझे पता है कई मेरे भाई बहन ऐसे हैं जो Zero से पढ़ रहे हैं, वो पूछ रहे हैं कि सर आई का मतलब क्या होता है, ये आई तो आपने बोल दिया, इसका मतलब क्या होता है, शी का मतलब क्या होता है। टेंशन न को करो भाई, यहां पर देखो एक और स्लाइड बहुत प्यारी। अब देखो, वैसे तो आप बहुत महान हैं, है ना, आपसे लाखों लोग शिक्षा ले रहे हैं, फिर भी मैं अपने आप को छोटा मानकर आपको बता देता हूं कि भाई आई का मतलब तो मैं होता है, है ना। क्योंकि कई लोगों को क्या लगता है, मेरे पास कई लोग ऐसे आते हैं and they directly come to me, sir I know English and I also try to speak English, but when I try to speak English the words do not come to my mouth. अरे भैया सीधा बोल दे शुद्ध भाषा में कि अंग्रेजी नहीं आती है, बोल देना अंग्रेजी नहीं आती सर, आप तो सिखाओ। आप बोलोगे नीचे बैठो तो नीचे बैठ के पढ़ेंगे, बस सिखा दो अंग्रेजी, मैं सिखा दूँगा, पहले सरेंडर तो करो। इसलिए आपको लगेगा कि सर ये तो आता है, पर इनको पढ़ो, समझो, सिस्टमेटिक पढ़ो, पूरा प्लान लेकर आया हूं भाई, ठीक है। देखिए आई का मतलब क्या होता है, मैं। आप कभी-कभी आई का मतलब मैं होता है और कभी-कभी मुझे होता है। सर ये क्या कहना क्या चाहते हो? भाई कहना ये चाहता हूं कि मैंने कहा कि मेरे पास, मेरे पास गाय है, तो यहां पर जो सेंटेंस बनेगा क्या बनेगा भाई, I have a cow. तो यहां पर मेरे का मतलब क्या निकला, मेरे का मतलब निकला आई। अब एक और सेंटेंस देखो, मैंने कहा कि मुझे काम है, मुझे काम है, तो यहां पर जब English बनाओगे तो यहां पर बोलोगे I have a work. समझ में आया कि नहीं आया? तो कहने का मतलब यह है कि आप हिंदी के बेसिस पर जज नहीं कर सकते हो कि मुझे के लिए क्या लगाना है, मेरे के लिए क्या लगाना है। इसलिए आई को कितनी जगह इस्तेमाल किया जा सकता है, तो आई को इस्तेमाल किया जा सकता है मैं के लिए, मुझे के लिए, मुझको के लिए और मेरे के लिए। आपको इन सभी वर्ड्स के लिए कई बार आई का इस्तेमाल करना पड़ सकता है। क्लियर है? इसलिए टेंशन नहीं लेने का, पूरा समझाऊँगा। तो यहाँ पर मेरे के लिए भी आई आया और मुझे के लिए भी आया, जबकि मुझे के लिए मी भी आ सकता है, इसलिए थोड़ा संभल कर चलना पड़ेगा। तो आई आने होता है मैं, और आई को जब हम एज अ ऑब्जेक्ट यूज करेंगे तो उसे बोलेंगे मी, और यहाँ पर इसका मीनिंग भी मुझे निकल सकता है। ठीक है, वी, वी का मतलब होता है हम, हमें, हमको या हमारे। यू, यू का मतलब होता है तुम, आप, आपको या आपके। दे का मतलब होता है वे, उन्हें, उनको या उनके। प्लूरल का मतलब होता है जो बहुवचन होते हैं, जैसे दो या दो से अधिक। ही का मतलब होता है वह, उसे, उसको या उसके। शी का मतलब होता है वह, उसे, उसको या उसके। इट का मतलब होता है यह, इसे, ये निर्जीव वस्तुओं के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नेम का मतलब होता है कोई नाम, जैसे जय, विजय, राहुल, राधा, रमेश, है ना, अब्दुल, जो भी नाम आपको अच्छा लगे। और सिंगुलर का मतलब होता है जो केवल एक हो। इतने प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं। तो अभी तो सिर्फ सब्जेक्ट बताया है मैंने, आपको क्या बोला बेटा कि मैं तीनों समझाऊँगा, सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट। भागना मत लास्ट तक, भागोगे तो मजा नहीं आएगा। एक घंटा तो कम से कम कंसंट्रेट करो। क्षमता बहुत कम है आपकी, मुझे पता है। आप में से कई बच्चे तो बहुत डेडिकेटेड है, पर कई लोग ना भटकती आत्माएँ हैं। ये भटकती आत्माओं के चक्कर में मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है। भागो मत यार, एक घंटा ही तो मांग रहा हूँ, मुझे नहीं देना है, खुद को देना है भाई, खुद को देना है। लास्ट तक टिके रहना है ना। अगर नींद आ रही हो ना तो चलते चलते क्लास देखो। आप में से कई मेरी माताएँ बहनें हैं जो रोटी बेलते बेलते क्लास दे रही है। एक ऐसी बहन है राधा नाम की जो सब्जी को बघारते बघारते मेरी क्लास देख रही है। आप में से कई ऐसे भाई हैं जो कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं। एक दादाजी हैं जो बोलते हैं कि क्या है भैया, मैं शाम को ना बिल्कुल बाहर आके आपकी क्लास देखता हूँ, बासठ साल के हैं। तो आप में से कई लोग ऐसे हैं जो बहुत समय निकाल कर काम कर रहे हैं, क्योंकि आप सीखना चाहते हैं, खुद को बदलना चाहते हैं। अब देखिए, अब हम समझेंगे बेटा वर्ब को, है ना, वर्ब को समझते हैं। तो हमने ये समझ लिया कि भाई सब्जेक्ट क्या-क्या हो सकता है, ये हो सकते हैं। प्रोनाउन क्या-क्या हो सकता है, तो प्रोनाउन यानी सर्वनाम होता है। तो ये सारे के सारे प्रोनाउंस हैं। तो सब्जेक्ट में प्रोनाउन या नाउन दोनों आ सकता है। इनके ये सारे ऑब्जेक्टिव फॉर्म है जो मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊँगा। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने देखा कि एक होती है वर्ब। अब ये वर्ब क्या होती है मैं आपको समझा देता हूँ, यहाँ समझ लो। देखो, किसी भी सेंटेंस को बनाने के लिए, एक सेंटेंस को फ्रेम करने के लिए हमें क्या करना है बेटा, हमें सबसे पहला काम करना है, हमें तीन चीज़ों को समझना है। अभी अंग्रेजी पढ़ाऊँगा, टेंशन मत लेना कि सर टेंस कब पढ़ाओगे, मॉडल्स कब पढ़ाओगे, सब पढ़ाऊँगा, सबका नंबर आएगा बॉस, पर थोड़ा वेट करना पड़ेगा, समझ लो। फाउंडेशन, अगर मकान का फाउंडेशन गलत बनाना, कॉलम गलत भर दिया तो दिक्कत हो जाएगी। सब्जेक्ट समझ में आ गया, अब वर्ब को समझते। वर्ब का मतलब होता है दो प्रकार की वर्ब। यहाँ पर ना दो प्रकार की वर्ब आ सकती है। कितने प्रकार की वर्ब आ सकती है, थोड़ा सा इरेज करना पड़ेगा इसको। दो प्रकार की वर्ब आ सकती है, देखो बात को समझना। यहाँ पर ना वर्ब दो प्रकार की आ सकती है।
क्योंकि समझ में नहीं आएगा तो मुझे भी संतुष्टि नहीं मिलेगी। वर्ब दो प्रकार की होती है, एक वर्ब होती है आपकी हेल्पिंग वर्ब। वर्ब दो प्रकार की आ सकती है, शॉर्ट में समझाऊंगा क्योंकि मैंने कल ही समझाया था ये। और एक होती है मेन वर्ब। अब इसको समझ लो ताकि आगे जाके दिक्कत ना आए बेटा, क्योंकि एक बार में अगर दिक्कत हो, आ, क्लियर हो गया ना तो मजा आ जाएगा। What, what do you mean by helping verb? अच्छा बुक लाना भाई जरा। What do you mean by helping verb? Helping verb का मतलब होता है, हेल्पिंग वर्ब का मतलब होता है कि सहायक क्रिया, इसे बोलते हैं सहायक क्रिया। सहायक क्रिया यानी कि सहायक क्रिया का मतलब होता है दोस्तों कि ऐसी वर्ब जो क्या बताती है, टाइम बताती है। टाइम बताए, क्या बताए, टाइम बताए। दोस्तों आप में से कई लोग ऐसे हैं जो आप चाहते हैं कि सर हमें ना कोई अच्छी किताब बता दो। तो दोस्तों मेरी मास स्पोकन English बुक है, ये बुक मैंने पिछले तीन साल में लिखी है। ये बुक बहुत बढ़िया बुक है, शानदार बुक है। ये बुक है अभी ऑफ, अ, थ्री ट्वेंटी रुपीज़ की बुक मिल रही है, लेकिन ऑफर चल रहा है, थ्री हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगी। ये बुक आप ऑर्डर करके अपने घर बुला सकते हैं। ये बुक ऑर्डर करने के लिए आपको जाना पड़ेगा Mass Study App पर। हमारी ऐप जो है Mass Study App प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, गूगल प्ले स्टोर पर। अगर आप आईफोन यूज़ करते हैं तो उसकी लिंक अलग दे रखी है डिस्क्रिप्शन पर, डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से ले लीजिए। ऐप डाउनलोड करने के बाद, एंट्रीज करने के बाद आप ये बुक ऑर्डर कर सकते हैं, आपके घर सात से आठ दिन में आ जाएगी। जो भी मैं पढ़ाऊंगा, जितना भी पढ़ाऊंगा, इस बुक में सारे नोट्स अवेलेबल हैं प्रैक्टिस शीट सहित। बुक की बहुत सारे फायदे अभी पहले पढ़ा देता हूँ, फिर लास्ट में डिस्कस करेंगे। ये लीजिए। और बुक के लिए मैं कोई प्रेशराइज नहीं कर रहा हूँ, आपकी इच्छा हो तो लीजिए, वरना यूट्यूब पर तो मैं पढ़ाऊंगा और सारे नोट्स भी दूंगा, ठीक है। बाकी बुक रहेगी हाथ में तो अच्छा रहेगा, प्रैक्टिस करने में आसानी हो। हेल्पिंग वर्ब क्या करती है, टाइम बताती है, ठीक है। और मेन वर्ब क्या करती है, मेन वर्ब बताती है आपको एक्शन बताती है। क्या बताती है, एक्शन। इसे मुख्य क्रिया भी बोलते हैं। जैसे मैंने कहा, मैंने कहा कि I am going, यहां से लिखता हूं, मैंने कहा I am going to market, I am going to market. अब यहां पर देखिए, ये जो सेंटेंस है ये तो आपका सब्जेक्ट है, अभी मैंने आपको बताया था। और ये जो एम है ना, ये आपकी हेल्पिंग वर्ब है, ये बता रही टाइम कि भाई जो ये टेंस बोला गया है ये प्रेजेंट टेंस है, प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूअस है। तो is am are was were did, ये बारह हेल्पिंग वर्ब्स अगर आप एक बार याद करो ना तो माथा बच्ची खत्म है। जब मैं आपको टेंस पढ़ाऊंगा ना तो पहले चार्ट याद करूंगा, बारह हेल्पिंग वर्ब याद कर लोगे टेंशन खत्म, दिक्कत ही नहीं रहेगी आपको, ठीक है। तो ये जो हेल्पिंग वर्ब है दोस्त, हाँ आपसे ही बोल रहा हूँ बेटा, English सीखना है ना, पिचहत्तर दिन, अगले सेवेंटी फाइव डेज दे दो, पूरा English का खात्मा कर देंगे। ऐसी English सिखाऊंगा, मैं गारंटी देता हूँ ना, मैं ले रहा हूँ ना गारंटी, बस टाइम दे दे यार, पिचहत्तर घंटे मांग रहा हूँ, तुम्हारी जिंदगी के जिंदगी बदल जाएगी, टेंशन मत लो, मैं सब कुछ आपको पढ़ाऊंगा। देखिए एम का मतलब होता है हेल्पिंग वर्ब, आप यहां पर गोइंग का मतलब होता है मेन वर्ब। अब इनका काम क्या होता है, ये एम लगने से हमें ये पता चलता है कि ये जो टेंस है ये क्या है।
टेंस क्या है कि ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस। अगर मैं यहाँ पे वॉज लगाता कि I was going to market, तो वॉज क्या है? पास्ट टेंस है। तो यहाँ पर मैं लगाता I will be going to market, मैं मार्केट जा रहा हूँगा, तो will be लगाने से पता क्या चलता है कि कौन सा टाइम है, फ्यूचर है। हेल्पिंग वर्ब क्या करती है? या तो टाइम बताती है या टेंस बताती है। मेन वर्ब क्या करती है? क्रिया बताती है कि भाई ये सब्जेक्ट क्या कर रहा है, ये सब्जेक्ट क्या कर रहा है, जा रहा है। मैंने कहा I am eating, eating मतलब क्या, मैं खा रहा हूं। I am dancing, मैं नाच रहा हूं। I am promising, मैं वादा कर रहा हूं। क्या वादा कर रहा हूं? कि मैं 75 दिन में English सीखूंगा। आज नया साल है, आज खुद के दिल पे हाथ रख के प्रॉमिस कर लो दोस्त, प्रॉमिस कर लो, आज के बाद गुटखा नहीं खाऊंगा, आज के बाद शराब नहीं पीऊंगा, फालतू बातें नहीं करूंगा, आज के बाद अपने टाइम की वैल्यू करूंगा, टाइम की कद्र करूंगा और रोज एक घंटा खुद के इम्प्रूवमेंट के लिए निकालूंगा। चाहे ऑफिस में कितना भी काम हो, चाहे स्कूल में कितना भी काम हो, लेकिन खुद के इम्प्रूवमेंट के लिए वन आवर निकालूंगा। तो जो सेंटेंस होता है ना, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट से बना होता है, ठीक है दोस्त। और सब्जेक्ट में हमने पढ़ लिया, वर्ब दो प्रकार की हो सकती है, या तो हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब। अब ऑब्जेक्ट की बारी आती है। ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है बेटा? ऑब्जेक्ट का मतलब होता है कोई सा भी ऐसा शब्द जिसके ऊपर सब्जेक्ट काम कर रहा हो। मैंने कहा I am going to market, तो मार्केट जा रहा हूं, तो मार्केट क्या हो गया? मार्केट एक ऑब्जेक्ट हो गया। मार्केट क्या हो गया? एक ऑब्जेक्ट हो गया। मैंने कहा कि I am speaking English, तो English क्या हो गया? एक ऑब्जेक्ट हो गया। मैंने कहा है कि भाई I am dancing on the floor, तो फ्लोर क्या हो गया? एक ऑब्जेक्ट हो गया। ऑब्जेक्ट वो चीज होती है जो जिस पर सब्जेक्ट काम करता है, जिस पर सब्जेक्ट एक्टिंग करता है। तो हमने फाइनली ये समझा कि किसी सेंटेंस को बनाने के लिए सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट को हमें समझना पड़ेगा, जो धीरे-धीरे आपको समझ में आ जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहां देखिए दोस्तों, अंग्रेजी में शिष्टाचार। कई लोग बोलते हैं कि sir from which point I have to start English. आप में से कई लोग मुझे ये पूछेंगे कि सर English बोलने की शुरुआत कहाँ से करें। दोस्तों हमारी क्लास, रोज की क्लास दो भागों में डिवाइड होगी। मैं प्लान लेकर आया, बिना प्लान के कोई काम नहीं करता हूँ, ठीक है। प्लान क्या है? अभी मैंने आपको 30 मिनट्स में, 40 मिनट्स में कंसेप्ट समझाया। क्या समझाया? कंसेप्ट बिल्कुल डिटेल में पढ़ाया। जो लेट आए हैं उनकी गलती शुरू से पढ़ना, क्लास खत्म होने के बाद शुरू से देखना। पॉइंट नंबर 2, अब English बोलने की शुरुआत कहां से करें? दोस्तों English हम ऑलरेडी बोलते हैं, हमें सिर्फ English को अपने व्यवहार में लानी है, हमें शर्माना नहीं है। हम कई बार English क्यों नहीं बोलते हैं? Because we think that people will notice us. पता है, हमें डर लगता है कि मैंने अंग्रेजी बोली गलत निकल गई तो किसी ने नोटिस कर लिया तो, अरे घासी राम, लोग नोटिस करेंगे, इसीलिए तो बोलना है ना English. हम स्प्रे परफ्यूम क्यों लगाते हैं? क्यों लगाते हैं परफ्यूम? ताकि जब लोगों के पास से निकलूं तो उन्हें खुशबू आए।
है ना, इसीलिए तो लगाते ना परफ्यूम कि लोगों को बदबू ना आए, खुशबू आए। तो इसीलिए English बोलने में शर्म काहे की, English एक भाषा है, just it is a language. और लैंग्वेज इसलिए सीखना है कि अगर हमें लैंग्वेज बोलने की जरूरत पड़े तो बोले। सर कहाँ से शुरू करें ये बता दो भाई। मैं बताता हूँ, English बोलने की शुरुआत आपको छोटे-छोटे शब्दों से करनी चाहिए। ऐसे शब्द जिनको आप बोलोगे तो लोग आपका मजाक नहीं बनाएँगे और आपसे वो धीरे-धीरे बोलना स्टार्ट करेंगे। समझ में आया कि नहीं आया? आप लाइक नहीं कर रहे हो यार, 16,000 लोग देख रहे हैं क्लास को लेकिन लाइक नहीं कर रहे। लाइक कर दो फटाफट। देखिए प्लीज का मतलब होता है कृपया। अब यहां पर ना कुछ वर्ड लिखे हैं बेटा। प्लीज, प्लीज का मतलब क्या होता है? कृपया। तो ये शब्द बोलना स्टार्ट करो। प्लीज हेल्प मी, मेरी मदद करो। Please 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 give me some water, मुझे थोड़ा सा पानी दे दो। प्लीज का मतलब होता है कृपया। ध्यान रखना, प्लीज का मतलब क्या होता है? खुश होना भी होता है, तो प्रॉपर बोलना है। अगला होता है thanks. जब भी किसी से मदद मांगो तो आप उसे प्लीज़ बोलो। जब भी किसी से कोई काम हो जाए उसको thank you बोलो, धन्यवाद। अब इसको thank you को हम thanks भी बोल सकते हैं और thank you भी बोल सकते हैं, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। Thanks एक इनफॉर्मल वर्ड है। Thanks क्या है? इनफॉर्मल है। जैसे आपका कोई दोस्त है, उसने तुम्हारा पानी का बोतल उठा के तुमको दे दिया, अरे राहुल तेरी पानी की बोतल ले जा यार, तो आप क्या बोलोगे? Thanks यार। तो इनफॉर्मल वर्ड है thanks. अगर आप किसी बॉस को बोलोगे तो आपने बॉस को thanks मत बोलना, बॉस को बोलना thank you. क्या बोलोगे? Thank you sir, thank you ma'am. Last में मुझे क्या बोल के जाओगे? दोनों चलेगा। Thanks भी बोल दो तो भी चलेगा, thank you बोल दो तो भी चलेगा, आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि मैं आपका दोस्त भी हूँ, आपका भाई भी हूँ और आपका टीचर भी हूँ। लेकिन तुम्हें ध्यान रखना है, thanks मतलब दोस्तों तक सीमित रखना और thank you मतलब बड़ों तक, लेकिन धन्यवाद जरूर बोलना। Welcome, जब आप कोई आता है आपके घर तो आप उसे welcome बोले, आ, हेलो सर welcome, welcome यानी कि स्वागत है आपका, ठीक है। अलाउ मी का मतलब होता है मुझे अनुमति दे। जैसे हम बोलते हैं ना, अगर आप मुझे अलाउ करें तो मैं 5 मिनट बाहर जा सकता हूँ। Allow me to go outside for 5 minutes, allow me to take my dinner, allow me to sit here, मुझे यहाँ बैठने की अनुमति दीजिए ना sir, allow me to sit here. तो अलाउ मी का मतलब होता है अनुमति देना। दोस्तों इन वर्ड्स का इस्तेमाल करना आपको शुरू करना है, ठीक है। अगला है एक्सक्यूज मी। एक्सक्यूज मी का मतलब होता है माफ करे। लोग पता है क्या बोलते हैं? एक्सक्यूज मी, अरे एक्सक्यूज मी क्या होता है भाई? नहीं आता है तो सीखो, प्रोनाउंसिएशन को सुधारना पड़ेगा। आपकी गलती नहीं है भाई, हम कोई हम कोई इंग्लैंड में थोड़ी पैदा हुए हैं, अमेरिका में थोड़ी पैदा हुए हैं कि एक्सक्यूज मी को एक्सक्यूज मी ही पढ़ेंगे। हम तो इंडिया में पैदा हुए हैं, गाँव वाले हैं, पर गाँव वाले इसका मतलब ये नहीं कि गलती पे गलती करेंगे। गाँव वाले हैं इसका मतलब ये नहीं कि हम गलतियाँ सुधारते नहीं हैं, हम सुधारते हैं। हमें कोई बताने वाला होना चाहिए। हमारे लिप्स, हमारी टंग पर हमें काम करना पड़ेगा। हम पहले बोलते थे एक्सक्यूज मी, अब एक्सक्यूज मी नहीं बोलना है, एक्सक्यूज मी। अगर शब्द नहीं बोल पा रहे हो उसके टुकड़े करो बेटा, टुकड़े। एक्स, तुम्हारे एक्स की बात नहीं कर रहा हूं, उधर से घासीराम बोल रहा है सर एक्स की याद आ गई। अरे एक्स मतलब पुरानी गर्लफ्रेंड, एक्स की बात नहीं कर रहा हूं मैं, एक्सक्यूज मी की बात कर रहा हूं। एक्सक्यूज मी जब वर्ड प्रोनाउंस नहीं करते आता है तो दो टुकड़ों में तोड़ दो। एक्सक्यूज मी सर, यानी मुझे क्षमा करें। जैसे कोई सामने खड़ा है, आप जा रहे हो, तो आप उसे ऐसा बोलो ए हेलो, ऐसा नहीं बोलना। अंग्रेजी सीख रहे हो ना Mass Study पर, तो कल जाके क्या बोलोगे, आ, madam excuse me madam please move a bit, थोड़ा हट जाइए, प्लीज मूव अ बिट। ये वर्ड्स बोलना स्टार्ट करोगे आप, कल से छोटे छोटे वर्ड्स की English बोलना स्टार्ट करोगे। करोगे ना भाई? ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। देखिए अगला है सॉरी। अब इसको सूरी नहीं बोलना है। <laughs> एक लड़की मुझे आके बोलती है, आ, सूरी सर मैंने ध्यान रखा, सूरी क्या होता है भाई? सूरी नहीं होता है, सॉरी। आर को, आर को प्रोनाउंस करते समय अपने टंग को पीछे करो। आप मेरे साथ बोलेंगे सॉरी, बोलो सॉरी सर, टंग को पीछे करो, र बोलो ना र, तो टंग को पीछे करो, सॉरी। <laughs> आप में से बहुत सारे लोग ट्राई कर रहे हैं, मुझे पता है, मत ट्राई करो, पागल हो जाओ। घर वाले बोलेंगे इसको क्या हो गया है, Mass Study वाले सर ने पागल कर दिया है। भैया पागल लोग ही इतिहास रचते हैं। जो पागल होता है, जो दीवाना होता है ना, जो क्रेजी होता है ना, वो कुछ अलग करता है। कुछ अलग करना है तो लोग तो हंसेंगे, जो लोग पहले हंसते हैं बाद में सलाम करते हैं, ठीक है। तो सॉरी बोलना है, इट्स माय प्लेजर, है ना। कोई आपको थैंक यू बोले तो आप क्या बोलोगे, इट्स माय प्लेजर, यानी कि यह मेरा सौभाग्य है। इसका मतलब क्या होता है, अरे सर धन्यवाद तुमने मेरी मदद की, तो आप क्या बोलोगे, अरे it's okay, it's my pleasure. It's my pleasure मतलब ये तो मेरे लिए सौभाग्य की बात है। अगला है that's all right. That's all right का मतलब होता है वह बिल्कुल ठीक है। दैट्स ऑल राइट का मतलब है वह बिल्कुल ठीक है। आफ्टर यू का मतलब होता है आपके बाद। जैसे किसी ने कहा कि नाश्ता लीजिए ना, अरे पहले आप लीजिए, I will take after you. After you मतलब आपके बाद। मेरे साथ बोलो, आफ्टर यू मतलब आपके बाद। लाइक नहीं किया यार तुम लोगों ने अभी तक यार, अभी तक लाइक नहीं हुआ यार, पांच हजार लाइक्स हो जाने चाहिए थे भैया। ऐसा मत करो यार, नाराज करते हो भाई, नाराज थोड़ी करना किसी को। फटाफट लाइक करिए। आप क्लास देख रहे हो, अंगूठा लगाने में क्या दिक्कत है भाई? सामने वाला ठंड में आपको पढ़ा रहा है, it is a winter season but there is a पसीना on my forehead, there is a पसीना ऑन माय फोरहेड, स्वेटिंग, पसीना मतलब स्वेटिंग, है ना। और आप लाइक नहीं कर रहे हो, अच्छा लगता है क्या? मास्टर साहब को थोड़ा खुश किया करो यार। चलिए अगला है पार्डन। पार्डन का मतलब होता है क्षमा करें। हम एक्सक्यूज मी का मतलब भी क्षमा करना होता है, पार्डन का मतलब भी क्षमा करना होता है। बैठना तो बैठ जाओ। अगला है प्लीज हेल्प, यानी कृपया मदद करें। प्लीज हेल्प का मतलब क्या होता है? कृपया मदद करें। जस्ट लिसन, जरा सुनो। दोस्तों जैसे यहां पर देखिए कर्टसी वर्ड्स है, कौन से वर्ड्स है? कर्टसी, यानी कि जब भी आप आपस में बात करते हो तो आप इन वर्ड्स का इस्तेमाल करो। घासीराम बोलता है सर किसी भी लड़की से बात करता हूं तो मुझसे दूर भाग जाती है। मैंने कहा क्यों यार? मैंने कहा तेरा बोलने का तरीका अच्छा नहीं है। तो वो सर कैसे बोलूं? मैंने कहा ये वर्ड्स इस्तेमाल कर। आज घासीराम बहुत खुश है, है ना। उसकी ज़िंदगी का अलग लक्ष्य है, आपकी ज़िंदगी का अलग लक्ष्य है। आपको किसी लड़की या लड़के को इम्प्रेस नहीं करना है, आपको अपनी फैमिली को, अपने बॉस को और अपने जीवन को इम्प्रेस करना है, क्योंकि आपको बहुत आगे जाना है। छोटे-मोटे उद्देश्य के लिए आप English नहीं सीख रहे हो, है ना। तो जैसे जब भी किसी से बात करो ना तो ये वर्ड्स यूज करो। जस्ट लिसन का मतलब होता है जरा सुनो। घर में जब पत्नी होती है ना तो पत्नी को कैसे बोलेंगे? अरे सुनना तो, अरे भगवान सुनिए, उसको अंग्रेजी में बोलना आज जस्ट लिसन, है ना, जस्ट लिसन। अगला है वॉक केयरफुली, ध्यान से चलो। और लास्ट है टेक केयर। टेक केयर का मतलब होता है अपना ख्याल रखना। टेक केयर का मतलब क्या होता है? अपना ख्याल रखना। अब आगे बढ़ जाते हैं। अब देखो दोस्तों ऐसा है कि मैंने जो आपका क्लास प्लान किया है ना बेटा, मैंने प्लान किया है बहुत बढ़िया तरीके से। पहले मैंने आपको कंसेप्ट समझाया, कंसेप्ट के बाद मैंने कुछ ऐसे वर्ड्स आपको बताए जो आपके डेली लाइफ में यूज होते हैं। अब आती है आज के टास्क की बारी। हमें आज से ही English बोलना शुरू करना पड़ेगा। हमें English के फोर पैरामीटर्स पर काम करना है, रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग और लिसनिंग। अगर ये फोर पैरामीटर्स पर अगर आप काम करेंगे ना तो आपकी English बहुत जल्दी इंप्रूव होगी। अगर आप चाहते हैं कि सर सेवेंटी फाइव डेज तो बहुत ज़्यादा हो गए, मैं तो थर्टी डेज में इंप्रूव करना चाहता हूँ, कोई फार्मूला है? फार्मूला है भाई। क्या फार्मूला है? आपको फोर पैरामीटर्स पर काम करना पड़ेगा। वो कौन से फोर पैरामीटर्स है मैं पहले बताता हूं, फिर इस टॉपिक पर आएंगे। देखो English बोलने के लिए आपको ये फोर पैरामीटर्स पर काम करना है, जिनके बारे में आप जानते भी हैं, पर मेरे नजरिए से क्या समझते हैं समझ लीजिए। एल, एस, आर और डब्ल्यू, ठीक है, ये चार, ये चार मेन पैरामीटर्स है टू स्पीक English फ्लुएंटली। आपको अगर जल्दी English सीखना है तो आपको English को सुनने की आदत डालनी पड़ेगी, है ना। अब सुनना क्या है मैं अपने हर वीडियो में बताता हूं, एक बार फिर बता देता हूं, कभी ना कभी तो आपको समझ में आएगा। रोज दस मिनट जब भी टाइम मिलता है English वाले वीडियोस को सुनो और देखो।
सुनना है। अभी टॉपिक बचा, अभी पढ़ाऊँगा, आधा घंटा और घिसूँगा तुमको। आज जरा क्लास लंबी चलेगी, पहली क्लास है ना, कल से एक घंटे में क्लास खत्म कर दूँगा। आज की क्लास का एक टॉपिक भी छूटा ना, जिंदगी छूट जाएगी बॉस, है ना। मौके बार बार नहीं मिलते। कुछ लोग बोलते हैं सर टाइम नहीं है, क्या करूं। अरे टाइम तो आगे भी नहीं रहने वाला है, टाइम निकालना पड़ता है। इस दुनिया का कोई सा भी व्यक्ति हो, टाइम सबके पास 24 घंटे ही रहता है, सभी को टाइम निकालना पड़ता है। अगर टाइम नहीं निकालोगे तो आगे कैसे बढ़ोगे। तो 10 मिनट आपको लिसनिंग करनी है। यूट्यूब पे अच्छे अच्छे यूट्यूबर्स को सुनो जो अंग्रेजी बोलते हैं, कुक्कू एफएम पे सुनो, है ना, पॉकेट एफएम पे सुनो, जो भी आपको ऑडियो प्लेटफॉर्म अच्छा लगता है उस पे सुनो, अमेजन प्राइम पे सुनो, जिस पे ऑडिबल पे सुनो। बस English सुनना है ताकि आपके कानों को पता चल जाए कि किस वर्ड्स को कैसे प्रोनाउंस किया जाता है। नंबर टू, दस मिनट रोज आपको बोलना है। तो दस मिनट क्या करना है, स्पीकिंग करना है बेटा। क्या करना है, स्पीकिंग करना है। कैसे स्पीकिंग करना है, रोज दस मिनट तो मुश्किल होगा, अभी अभी आपने आज से स्टार्ट किया है तो एक एक दो दो मिनट से शुरू करो। खुद से वादा करो कि रोज एक मिनट में अंग्रेजी बोलूंगा। कोई भी टॉपिक ले लेना है, बोलना है। जैसे आज का हमारा टॉपिक है फैमिली। आज मैं आपको बताऊंगा कि फैमिली पे टुडेज टॉपिक my family. मैंने कहा था ना होमवर्क दे के जाऊंगा, होमवर्क बोला है तो दे के जाऊंगा, इसलिए होमवर्क भी दूंगा। पहले हम वापस आ जाते हैं, तो हमें कोई भी एक टॉपिक, वो टॉपिक मैं दूंगा, उस पर रोज आपको बोलना है। अगला आता है रीडिंग। दोस्तों 10 मिनट आपको रीड करना है। क्या करना है, रीड करना है। रीडिंग क्या करना है, आपको जो भी बुक हाथ में आ जाती है, आप या तो Mass Study की बुक आप रीड कर सकते हो। अपनी रीडिंग की हैबिट डालो भाई, किताबों की दुनिया से दूर नहीं जा सकते हो। 10 मिनट रोज इस बुक का कोई भी चैप्टर आपको पढ़ना है। ये मेरी बुक है मास स्पोकन English बुक, ये केवल अभी Mass Study App पर ही अवेलेबल है और ये हमारी वेबसाइट पर भी अवेलेबल है, W W W dot mass study dot in. Com नहीं लगाना, इन लगाना। तो ये बुक आप बुला लो, 10 मिनट रोज इस बुक को पढ़ना है। ट्रेवलिंग कर रहे हो, फ्री बैठे हो, टाइम मिला है, सोते सोने से पहले 10 मिनट पढ़ना ही है। इसी बुक में प्रैक्टिस करने के लिए ब्लैंक पेजेस भी दिए हैं, जो टॉपिक पढ़ोगे उसके सामने ब्लैंक पेजेस है, वहां प्रैक्टिस भी कर सकते हो। तो 10 मिनट रीडिंग करना है, पढ़ना है। और लास्ट वाला आता है 10 मिनट्स राइटिंग। तो आपके अभी मैं जो स्टार्ट कर रहा हूं बेटा, कि आपको क्या करना है, ये स्पीकिंग और राइटिंग तो आज से शुरू कर देना है। ये लिसनिंग और रीडिंग जैसे जैसे आपको टाइम मिलता जाएगा आपको करना है। अगर आप ये 40 मिनट्स, मतलब मेरी एक घंटे की लाइव क्लास के अलावा अगर आप 40 मिनट्स रोज इन 4 पैरामीटर्स पर काम करते हैं, आप देखो 30 दिन के अंदर आपकी पूरी English बदल जाएगी। क्योंकि होगा क्या, एक घंटा रोज English पढ़ रहे हो, होमवर्क कर रहे हो, आप रीडिंग कर रहे हो, राइटिंग कर रहे हो, लिसनिंग कर रहे हो, स्पीकिंग कर रहे हो, तो बचा क्या है दोस्त, पूरी की पूरी English एक नंबर हो जाएगी, टेंशन नहीं लेने का। लेकिन टाइम कम हो तो पहले start with speaking and writing. अब आपको करना क्या है, टुडेज टॉपिक my family. दोस्तों हम जो लाइव क्लासेस पढ़ाते हैं ना, जो हमारी पेड क्लासेस होती है Mass Study App पर, तो हमारी पेड क्लासेस में हम ऐसे ही पढ़ाते हैं, वहाँ पे भी ऐसे नोट्स मिलते हैं बहुत बढ़िया तरीके से। और वहाँ पर चूँकि लाइव ऑडियंस होता है, देखो यहाँ पर केवल आप देख पा रहे हो मेरी क्लास, लेकिन वहाँ पर आप मुझसे बात भी कर पाते हो, मेरे टीम से बात कर पाते हो। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है माय फैमिली। अब दोस्तों कम से कम आज 2024 में हमें, वी आर इन 2024, हमें कम से कम अपनी फैमिली के बारे में बात करते तो आना चाहिए ना। कोई पूछ लेता है what does your father do, और हम उसका आंसर नहीं दे पाते, बड़ा बुरा लगता है। हम इतना नहीं बोल पाते कि my father is a farmer, my father works in the company, my father works as a policeman. हम बोल नहीं पाते हैं क्योंकि हमें उनकी आदत नहीं होती है। हमें हैबिट में लाना पड़ेगा कुछ ऐसे सेंटेंसेस जो हमें पूछे जाते हैं, और कुछ सेंटेंसेस को सीखने के लिए हमें पूरी English पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हम अगर थोड़ा फोकस कर देंगे ना तो वर्ड्स आ जाएँगे। तो आज का हमारा टॉपिक है माय फैमिली। देखो सबसे पहले आज हम डिस्कस करेंगे फैक्ट्स अबाउट फैमिली। तो अपनी फैमिली के बारे में सोचना है। अब आपको खड़े हो जाना है और सोचना है कि मेरी फैमिली के बारे में क्या-क्या हो सकता है। मैं मेरी फैमिली के बारे में, मेरी फैमिली बड़ी फैमिली है, है ना, छोटी फैमिली है, ज्वाइंट फैमिली है, न्यूक्लियर फैमिली है। जब आप दिमाग पर प्रेशर दोगे ना तो आपको वर्ड्स आने लगेंगे। दूसरा है डिटेल्स ऑफ रिलेशनशिप। आपसे आपके काका बाबा अंकल का क्या-क्या रिलेशन है वो आपको सोचना है। तीसरा पॉइंट है फैमिली एक्टिविटीज एंड सेलिब्रेशंस। क्या आप अपनी फैमिली में साथ-साथ रहते हो? क्या फैमिली के सारे जो, अ, वो है फेस्टिवल से साथ में सेलिब्रेट करते हो? करते हो तो लिखो, लिखो या उस पर बोलो, आपको बोलना है। मतलब ये की पॉइंट्स है, आपको इन की पॉइंट्स को देखकर बोलना है। अच्छा ये बताओ, मजा तो आ रहा है ना क्लास में? मैं जो पढ़ा रहा हूँ समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है, मेरी स्पीड ज़्यादा तो नहीं है, है ना? राजेश कुमार बोल रहे हैं हैप्पी न्यू ईयर सर। भैया हैप्पी न्यू ईयर तो मुझे बोलना, लेकिन हैप्पी न्यू ईयर के पहले एक वादा करो कि सर 75 दिन तक आपके साथ रहूँगा सर, 75 डेज तक English की एनर्जी में रहूँगा सर, ठीक है। तो मजा आ रहा है, लिखो मजा आ रहा है, मजा आ रहा तो ही मजा आएगा। वेरी गुड। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अब फैमिली मेंबर्स यू एडमायर, आपको कौन सा फैमिली मेंबर अच्छा लगता है तो आप बोलो, बोलने की कोशिश करो। I like my father so much, I like my sister so much, I like my brother so much, I like my husband so much. तो ऐसे सेंटेंसेस सोचोगे ना तो मजा आएगा दोस्त। अगला है change in your family role, change your family roles, है ना। तो एक second, hmm, changes in your family roles, आपके रोल्स क्या-क्या कभी-कभी चेंज होते हैं। जैसे पहले आप बचपन में बच्चे थे, फिर आपकी शादी हो गई, फिर आप अंकल बन गए, तो चेंजेस होते हैं, है ना। द जनरेशन गैप, जनरेशन गैप के बारे में आप क्या सोचते हैं? क्योंकि हम जब फैमिली पर डिस्कशन कर रहे हैं ना, तो अपने माइंड को चौतरफा आपको सोचने पर मजबूर करना है। ये टॉपिक मैं क्यों ढूंढ के लाया? ये टॉपिक इसलिए ढूंढ के लाया कि मेरा उद्देश्य केवल आपको English नहीं सिखाना है, पिचहत्तर दिन में पिचहत्तर ऐसे टॉपिक दूँगा जिन पर आप बात रख सकते हैं, ताकि भविष्य में कहीं डिबेट में पार्टिसिपेट करो, कहीं डिस्कशन में पार्टिसिपेट करो, तो आप अपनी बात को अच्छे से रखो। केवल English आना महानता नहीं है, English के साथ साथ अच्छे थॉट्स आना, अच्छा माइंडसेट होना, अच्छा कॉन्वर्सेशन करना, ये महानता होती है। इसलिए मैं चाहता तो आपको सिंपल बोल देता कि भाई आज का टॉपिक है अपनी फैमिली के बारे में बताओ, लेकिन नहीं, फैमिली के बारे में बताना नहीं है। फैमिली में क्या-क्या रोल्स होते हैं, कितने मेंबर्स हैं, जनरेशन गैप का मतलब क्या होता है, इसके अलावा पेरेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होती है, अगर आप पेरेंट्स हैं तो आपकी क्या-क्या जिम्मेदारियाँ हैं, English में बोलना है, लिखना है, आप लिखना आज पेपर लेके, है ना। The future of the family और आपकी फैमिली का फ्यूचर क्या है, ये टॉपिक्स लेके आप अपने परिवार के बारे में बोलो। दादा दादी का क्या रोल रहता है, आप बोलोगे ना दोस्तों, अब बोलोगे ना तो दिमाग में सोचो तो कम से कम नहीं बोल पा रहे हो, सोचो भाई सोचो। अब आगे देखो तो आगे बढ़ जाते हैं। तो देखो यहाँ पर मैंने एक फै-, एक पैराग्राफ लिखा है, आपको पैराग्राफ को रीड करना है, आपको रीड करना है। जैसे my family is a big and joint, ये जो family, my family is a big joint family, मेरा जो परिवार है एक बहुत बड़ा परिवार है। वैसे मुझे पता है कि आप लोग आज आपका दिन पहला है, तो हो सकता है मैंने आपको आज का टास्क क्या दिया है, अपनी फैमिली के बारे में लिखना है। दोस्तों कमेंट में आज आप अपनी फैमिली के बारे में लिखोगे, भले चार लाइन लिखोगे, भले दो लाइन लिखोगे, अभी नहीं लिखना है। जब क्लास खत्म हो जाएगी ना, मैं सारी कमेंट्स पढ़ता हूँ, रात को एक बजे तक कमेंट्स पढ़ता हूँ, सोता नहीं हूँ, सारी कमेंट्स को लाइक करता हूँ। तो यहाँ ऐसा काम नहीं कि पढ़ा दिया भूल गए, मैं सारी कमेंट्स पढ़ता हूँ, लाइक भी करता हूँ, आप देख लेना। तो ये सारी कमेंट्स मैं पढ़ दूँ, पढ़ूँगा। तो आप आज का जो आपका टास्क होमवर्क है ना, वो क्या है कि आप अपनी फैमिली के बारे में लिखना, और आपको आज की क्लास कैसे लगी जरूर बताना। अभी नहीं, जब क्लास खत्म हो जाएगा ना, अभी तो चैट सेक्शन ओपन है, जब क्लास खत्म हो जाएगी तो कमेंट सेक्शन ओपन होगा, तो कमेंट में डालना, ठीक है। आप इसको फटाफट समझ लेते हैं। My family is a big joint family, मेरा जो परिवार है बिग ज्वाइंट, ज्वाइंट यानी बड़ा परिवार है। हाउएवर अ हैप्पी फैमिली, फिर भी मेरा परिवार बहुत खुश है। ज्वाइंट का मतलब होता है बड़ा परिवार, न्यूक्लियर का मतलब होता है छोटा परिवार। My whole family live in Indore, या लीव्स होना चाहिए। My whole family lives in Indore, मेरी फैमिली इंदौर में रहती है। My father includes, my family includes various members like grandparents, parents, brothers, sisters, uncles, aunt and cousins. मेरी जो फैमिली है ना, इंक्लूड्स का मतलब होता है मेरे परिवार में बहुत सारे लोग हैं, जैसे मेरे दादाजी, दादी जी, मम्मी पापा, चाचा चाची और मेरे cousins. My joint family contains three big nuclear families in which a common grandparents and three parents with their many children. तो मेरी फैमिली में मेरे अलावा तीन न्यूक्लियर फैमिली रहती है, यानी कि मेरा तो बड़ा परिवार है पर उसमें तीन छोटे-छोटे परिवार है, ठीक है। ये पूरा का पूरा पैराग्राफ मैं आपको एज अ टास्क के रूप में दे रहा हूं। आपको क्या करना है, इस पैराग्राफ को पढ़ना है। आपको इस पैराग्राफ को पढ़ना है और पढ़ने के बाद आप एक कॉपी बना लीजिए, एक स्पोकन English की कॉपी बनाइए। बनाओगे ना, अच्छा रजिस्टर लीजिए, या आप ना ऐसी डायरी बनाओ बेटा। नया साल है, मैंने भी आज नए साल पर एक डायरी खरीदी है। देखो इस पे लिखा हुआ है 2024, आपको दिखाई दे रहा है मुझे नहीं पता है, पर लिखा है। एक डायरी खरीदो, नए साल पर एक डायरी खरीदना चाहिए। Buy a diary right now. और उसमें 75 डेज तक आप क्या करोगे, आप नोट्स बनाओगे, आप अपना होमवर्क करोगे, लास्ट में मुझे चेक करवाओगे, मैं सबको सबकी फोटोज बुला सकता हूं, ठीक है। तो ये पैराग्राफ को पढ़ना और पढ़ने के बाद अपनी फैमिली के बारे में लिखने की कोशिश करना, बोलने की कोशिश करना, करोगे ना, ठीक है। अब देखिए ये बहुत बड़ा पैराग्राफ दिया है, इसको रीड करना। तो आज की क्लास ये थी। अब मैं आपको बता दूं कि आप में से कई लोग जो हैं, अगर आपको आज की क्लास कैसे लगी, आज की क्लास कैसे लगी मुझे प्लीज़ कमेंट में बताना। मैं प्लीज़ बहुत कम बोलता हूं, पर कमेंट में बताना। अगर लाइक नहीं किया है, पिछले डेढ़ घंटे से लगातार बोल रहा हूं, एक लाइक तो बनता है, लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि मैं बहुत देर से बोल रहा हूं आपको। ये जो पीपीटी है ये मैं टेलीग्राम ऐप पर जस्ट क्लास खत्म होने के बाद डाल दूं। आपको क्लास कैसे लगी बताना कमेंट में, और आप कहाँ से, आपका नाम और आप कहाँ से क्लास को देख रहे हैं आप बताना। मैं, मुझे पता चले कि मैं किनको किनको पढ़ा रहा हूँ, है ना। आप देख तो रहे हैं सोलह हज़ार लोग, लेकिन पता नहीं है ना, तो ज़रूर बताना। हमारे मास्ट, हमारे सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को फॉलो करना। हमारा मेन चैनल है Mass Study, सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो। यार ज्ञान का चैनल है भाई, आपकी ज़िंदगी बदलने वाला चैनल है। आगे जाके आपको अपने भाई बहनों को भी बताना है चैनल के बारे में, सब्सक्राइब कर लो। अगर आपको ग्रामर पढ़नी है तो मास English ग्रामर जो है आपको इसको सब्सक्राइब करना है। आपका आज की क्लास में मैंने आपको क्या बताया, देखो आज English क्या होती है, अल्फ़ाबेट्स क्या होते हैं ये बताया, अल्फ़ाबेट्स कितने प्रकार के होते हैं, वर्ड क्या होता है ये बताया, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट क्या होता है ये बताया, सिंगुलर क्या होता है, प्लूरल क्या होता है ये बताया, साउंड्स क्या होते हैं ये बताया। इसके अलावा मैंने आपको बताया, क्या बताया कि भाई किस तरीके से हम सेंटेंसेस को बना सकते हैं, और एल एस आर डब्ल्यू क्या होता है ये बताया। और फिर हमने कुछ सेंटेंसेस सीखे, कुछ वर्ड सीखे, और आज का होमवर्क क्या है, अपनी फैमिली के बारे में बताना। ऐसे रोज आपको एक होमवर्क दूंगा। मैंने वादा किया है ना कि पढ़ाने के साथ साथ होमवर्क दूंगा, तो होमवर्क भी दे दिया है, होमवर्क कंप्लीट करना और कमेंट में ज़रूर मेरे लिए एक अच्छी कमेंट छोड़कर जाना। मास English ग्रामर को सपोर्ट, सब्सक्राइब कर लेना सर्च करके। मेरा पर्सनल यूट्यूब चैनल है, एक मेरा यूट्यूब चैनल जहाँ पे मैं व्लॉग्स डालता हूँ।
कमलेश सर ऑफिशियल ये और बाकी हमारे चैनल्स हैं, ये हमारे इंस्टाग्राम जो है, अ, वो है, आईडीज़ है, इनको आप ज़रूर सब्सक्राइब करना। टेलीग्राम आप ज़रूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको नोट्स मिल जाएंगे। अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका वास्तव में अच्छा लगा हो, आपको मज़ा आया हो, तो यहाँ तो मैं यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ, लेकिन अगर आप इच्छा से, अगर आप रोज़ प्रॉपरली पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी ऑनलाइन क्लास में आ सकते हैं। हमारी ऑनलाइन क्लास यानी कि ऐसी क्लास, ये तो वन साइडेड क्लास है, लेकिन ऑनलाइन क्लास में Mass Study App पर हम आपको कोर्सेज देते हैं जहां पर हम आपको English की प्रैक्टिस करवाते हैं। यहां पर आप कंसेप्ट क्लियर करेंगे यूट्यूब पर, लेकिन Mass Study App पर आप हमसे बात कर पाएंगे। आपके जैसे कई लर्नर्स का ग्रुप होता है। तो अगर आप Zero से English सीखना चाहते हैं तो आप हमारा best spoken English course join कर सकते हैं। ये ऑप्शनल है, मैं प्रेशराइज नहीं कर रहा हूँ, यूट्यूब पर तो पढ़ा ही रहा हूँ, पर ये आपकी चॉइस है कि अगर आप और बेहतर पढ़ना चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं, क्योंकि वीडियोस तो बहुत सारे देख लिए लेकिन बोलने का मौका नहीं मिल रहा है ना, बोलो किसके साथ, तो प्रैक्टिस करने के लिए ग्रुप मिलता है हमारे पास। तो आप हमारे इस बेस्ट स्पोकन English कोर्स को ज्वाइन करिए। छः महीने का कोर्स है, एक हज़ार रुपये मात्र फीस है, बाद में बढ़ भी सकती है, अभी एक हज़ार फीस है और ऑफर चल रहा है आज, तो अभी तो सात आठ सौ रुपये ही होगी। तो आप ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। छः महीने के कोर्स में दो महीने की लाइव क्लास मिलेगी, सारे नोट्स मिलेंगे, अच्छे टीचर्स मिलेंगे गाइड करने के लिए, और एक प्रैक्टिस करने का ग्रुप मिलेगा, सबके फ़ोन नंबर्स मिलेंगे जहां पर आप आपस में बात कर सकते हैं, और रोज़ एक घंटा रात को एक लाइव क्लास चलेगी आपकी। अगर आप ऐसे लर्नर्स हैं, आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, काम की बातें सुन लो, जाना तो ही सोना है ना, पर सुन लो, कोई कोर्स आपके लायक मिल जाए तो। तो ये बेसिक वालों के लिए जो Zero से स्टार्ट करना चाहते हैं। तो इस कोर्स का नाम क्या है? Zero to hero level batch, ठीक है। ऐसे बच्चे जो ऑलरेडी English जानते हैं, आप में से कई लोग होंगे कि सर English तो आती है, दो चार जगह कोचिंग कर भी रखी, लेकिन प्रैक्टिस नहीं हो पाती। तो सिर्फ अगर आपको प्रैक्टिस करनी हो और अगर आपको कोई पंद्रह से बीस बच्चों का ऐसा ग्रुप मिल जाए जहां पर आपको English की प्रैक्टिस करने को मिले, तो आप हमारी expert advance English batch join कर सकते हैं। ये तीन महीने का लाइव बैच होता है, इसमें नब्बे दिनों तक आपको लाइव क्लासेस मिलती है, फेस टू फेस, जहां पर आप बोल सकते हैं, आपका ग्रुप रहेगा। इस कोर्स में रोज लाइव क्लास होती है, एडवांस लेवल के कॉन्वर्सेशंस होते हैं, डिबेट होता है, इंटरव्यू की पूरी तैयारी करवाते हैं, सारे नोट्स वोट्स सब कुछ हम देते हैं और आपको तीन महीने में English का टीचर बना देते हैं। बोलना तो बहुत आराम से सीख जाओगे। इसके अलावा अगर आप में से ऐसे कई लोग हैं कि जो अकेले पढ़ना चाहते हैं, पर्सनल क्लासेस का मतलब क्या होता है? पर्सनल English ट्रेनर। ये बैच में केवल एक ही बच्चा होता है, बाकी बैचेस में ज़्यादा होते हैं, लेकिन आप में से कई लोग प्रोफेशनल हैं, वर्किंग है, टाइम नहीं मिलता है, रात को दो बजे फ्री हो रहे हैं, दोपहर में दो बजे फ्री हो रहे हैं, सुबह से फ्री हो, तो आप टाइम बताएंगे कि मुझे इस टाइम पढ़ना है, हम उस टाइम आपको हमारी मास्टरी टीम का कोई टीचर अवेलेबल करवाएंगे। इसे बोलते हैं one to one class, face to face. Monthly class होती है, मंथली चार्जेस लगता है।
एक ही क्लास में जैसे एक ये बच्ची है तो इस बच्चे को कुछ आ नहीं रहा है तो इसको अकेले पढ़ना है तो टीचर अकेले पढ़ा रही है, मतलब बच्ची के पास बैठ के पढ़ा रही है और पूरा फोकस बच्चे के ऊपर कर रही है। तो कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जिनको अकेले पढ़ना, वो भी पढ़ सकते हैं। ये मेरी बुक है, इस बुक में वो सब कुछ है जो आपको चाहिए। जो मेरी बुक है, आप मेरी बुक जरूर ज्वाइन कर लेना। अगर आप आज बुक ऑर्डर करते हो तो आपको 7 से 8 दिन में ये बुक आपके घर पे मिल जाएगी। ये बुक में बेसिक टू एडवांस लेवल की English है, सारे नोट्स हैं, सारे ग्रामर टॉपिक्स है, स्पोकन भी है और चार्ट्स और डायग्राम के माध्यम से आपको समझाया गया है। 5000 से ज़्यादा वोकेबलरीज है इसमें, तो ये बहुत बढ़िया बुक है। इसके अलावा आ, छोटे बच्चे अगर मेरी बैच को देख रहे हैं, आप में से कई लोग हैं ऐसे हैं जो छोटे बच्चों की बैच होती है, तो हमारे पास किड्स की बैच है। आज के टाइम में हमारे बच्चे English मीडियम स्कूल में जाते तो हैं लेकिन English बोलते नहीं आती है। तो छोटे बच्चे जो फर्स्ट क्लास से लगाकर सेवन्थ एट तक के बच्चे होते हैं, उनके लिए हमारे पास किड्स बैच है। ये बैच 2 महीने का होता है। 2 महीने में हम आपके बच्चे को परफेक्ट बनाते हैं। मम्मी भी साथ में बैठ सकती है, बच्चे अगर मोबाइल नहीं चलाता है, मम्मी को बोलो मम्मी भी बैठ जाए, वो भी सीख सकती है, बच्चा भी सीख सकते हैं। तो ये किड्स बैच है, आप अपने छोटे बच्चों के लिए ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। अगर जानकारी चाहिए तो फ़ोन लगा लीजिए, अभी टाइम हो गया फ़ोन नहीं उठाते हैं तो आप कल भी हमें दिन में 11 से 5 के बीच में फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है। अगर किसी को वोकेबलरी इंप्रूव करना हो तो वोकेबलरी बैच है, अगर किसी को ग्रामर इंप्रूव करना हो तो ग्रामर बैच है। All in one English grammar, सारे ग्रामर्स क्लासेस के लिए, स्कूल और कॉलेज के लिए। चलिए तो guys finally I am at the end और आज हमारे 75 डेज कोर्स का एंड है और आई, अ, मतलब आज हमारा डे फर्स्ट जो है वो कंप्लीट हो चुका है और सारे नोट्स मैं आपको फ्री में डाल दूँगा। तो 75 दिन के इस कोर्स में आपका एक्सपीरियंस कैसे रहा, कल मैं आपको एक बहुत बढ़िया टॉपिक पढ़ाऊँगा, बहुत मजा आएगा। आज डे 1 में हमने बहुत कुछ सीखा, कल और डीप में पढ़ाऊँगा। कल आपको बहुत बढ़िया टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ, कल की क्लास मिस मत करना, ठीक 8 बजे आ जाना। मैं आठ बजकर पाँच मिनट में आऊँगा ना, मैं टीचर हूँ ना इसलिए <laughs> I will try to come at five eight o'clock, but sometimes I and I get late, so that's why please don't worry. पर क्लास कैसे लगी बेटा जरूर बताना, और आपको कैसा लगा आज का हमारा डे 1। और 75 डेज तक अगर आप मेरे साथ रहेंगे तो English अच्छे से इंप्रूव हो जाएगी। 75 हार्ड का मतलब होता है कि हम जुनून के साथ, हम पैशन के साथ, पूरे डेडिकेशन के साथ हम मेहनत करेंगे। अगर आपका मास्टर आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा है तो आप डबल मेहनत करिए। आप यहाँ भी पढ़िए, बुक से भी पढ़िए और राइटिंग की प्रैक्टिस भी करिए, स्पीकिंग भी करिए, चारों तरफ से प्रैक्टिस करिए, English आपके कदमों में होगी। अगर 75 दिन टिक गए ना तो अंग्रेजी बोलेगी मालिक प्रभु आप जैसे मुझे इस्तेमाल करना चाहे वैसे कर सकते हैं, English सरेंडर कर देगी। इसलिए English कम्युनिकेशन लैंग्वेज बहुत ज़रूरी है। तो कैसी क्लास लगी? क्लास खत्म होते ये नोट्स मैं टेलीग्राम पर डाल दूँगा, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कर लीजिए और Mass Study ज्वाइन कर लीजिए, डाल दूँगा। और अपने दोस्तों को भी लाना, कल आपको अपने दोस्तों को लाना है, अपने परिवार वालों को लाना है। ये फैमिली का काम है भाई, परिवार फैमिली शो है हमारा, 75 hard spoken English family show है, अपने घर वालों के साथ बैठ के देखो। आज इतनी गंदी गंदी मूवीज आती है, हम साथ में देख नहीं पाते, अंग्रेजी तो साथ में सीख सकते हैं ना भाई, इसलिए सीखो, अपने परिवार को सिखाओ। आपकी बहन, आपकी दीदी, आपकी मौसी, आपके मामा English नहीं आती, उनको बोलना कि कमलेश सर ने 75 डेज की क्लास चालू कर दी है। मैं चाहता हूं, मेरा सिर्फ इतना इंटेंशन है कि यार सबको, सब साथ में सीखेंगे तो अच्छा लगेगा, बाकी तो अकेले अकेले सीख ही जाते हैं, पर सबका भला होना चाहिए। ज्ञान पर किसी एक व्यक्ति का अधिकार नहीं है, सबका अधिकार है। ये पीपीटी बनाने में मुझे आज दिन भर लग गया, दिन भर पीपीटी बनाया और आपको देने वाला हूं। तो मैं ये थोड़ी सोच रहा हूं कि यार मैंने तो 8 घंटे में बनाया है और 8 घंटे की मेहनत में आपको दे दूं, मैं ये नहीं सोचता हूं। मैं सोचता हूं कि 8 घंटे क्या, अगर आपके लिए 12 घंटे काम करना पड़े मैं करूंगा, लेकिन आपका फायदा होना चाहिए, क्योंकि जब पब्लिक का फायदा होगा तो आपका आशीर्वाद मिलेगा तो हम भी ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए प्लीज़ आप मेरी मदद करें, लोगों के साथ शेयर करें, लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को पहुंचाएं। एक बार चेक कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करिए। और कल मुझे मिलिए 8 बजे, होमवर्क दिया है my family ज़रूर करना, और एक प्यारी सी कमेंट, आज आपका डे 1 कैसा रहा, प्यारी सी कमेंट आप लिख के जाना, और कमेंट के लास्ट में लिखना, कमेंट के लास्ट में लिखना, सबसे लास्ट में कि हैशटैग, एक हैशटैग चलाएंगे, हैशटैग 75 Hard English Challenge। क्या लिखेंगे? 75 Hard English Challenge। ये हैशटैग आपको चलाना है, 75 Hard English Challenge। चलिए, thank you so much. मुझे पता है आप बहुत प्यार करते हैं, आपका जाने का मन नहीं कर रहा है, आप और सुनना चाहते हैं, है ना, लेकिन I have to take a rest because I have been speaking English for last 1 hour. But thank you so much for joining me in today's class. आप अपना बहुत ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें, अपनी हेल्थ का ध्यान रखें, अपने अच्छे दोस्त बनाएं, अच्छे वीडियोस देखें, अपने मोबाइल पर अच्छे ऐप्स रखें जैसे Mass Study App और टेलीग्राम ऐप, जिनसे आपको नॉलेज मिलेगा। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली अपने आप को एजुकेट करते रहें, अपने इम्प्रूवमेंट के लिए टाइम निकालें, है ना, क्योंकि अभी हमें बहुत आगे जाना है। सीखने की कोई उम्र नहीं होती है, सीखने की कोई उम्र नहीं होती है। अगर आपने आज डिसीजन लिया है तो आप अभी भी आगे जा सकते हो। 55 साल 60 साल भी कम उम्र नहीं होती है, आप यहाँ से भी शुरू कर सकते हो। जिसकी जो उम्र है वो उम्र से शुरू कर सकता है। तो खुद को बदलाव के लिए रेडी रखिए, आप बहुत आगे जाएंगे। अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। एक प्यारी सी कमेंट का वेट करूंगा। Thank you so much, see you tomorrow. कोई डाउट हो, कुछ क्वेश्चन हो तो फ़ोन नंबर दिए हैं, कॉल कर देना। मैं आपके साथ अगले 75 दिन तक हमेशा बना रहूँगा। Thank you so much.